Hello friends, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में हम नेक्स्ट 50 क्वेश्चन देखने वाले हैं। इससे पहले ऑलरेडी हम 50 क्वेश्चंस कर चुके हैं टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री के। तो ये जो क्वेश्चन है आपके nvs, TGT और पीजीटी का जो आगे एग्जाम होने वाला है उसमें बहुत हेल्प करेंगे, बिकॉज एज इट इज आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। 99% चांसेस है कि जो क्वेश्चन मैं करा रही हूँ वो आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, Neha Dhiman 973 and Mathbrac learn 55 पर भी आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पर आपको ये जो पीडीएफ होगी वो अवेलेबल हो जाएगी क्वेश्चंस की। इससे पहले वाली पीपीटी भी आपको अवेलेबल करा दी गई है। अगर आप उत्तराखंड एलटी की तैयारी कर रहे हो तो उसमें भी आपको मिलेगा। अभी nvs अपकमिंग एग्जाम है, उत्तराखंड एलटी अपकमिंग एग्जाम है, ठीक है, तो dsssb आपका है, तो इन सभी एग्जाम्स में आपको ये काफ़ी हेल्प करने वाला है। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को अंत तक देखना और क्वेश्चंस को खुद भी सॉल्व करने की फिर कोशिश करना। पहले क्वेश्चन में कहा है equation of line whose segment, ये लाइन है, इसका ये सेगमेंट हो गया छोटा सा पार्ट, ठीक है। यही कहा है कि एक लाइन है जिसका जो सेगमेंट है वो फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन, फर्स्ट ये है सेकंड ये है, इन दोनों लाइन के बीच में है, और जो ये वन फाइव पॉइंट है ये बाइसेक्ट कर देता है, ठीक है, इसको। तो ये कह रहा है उस रेखा का समीकरण जिसका रेखाओं के बीच का अंतःखंड, रेखाओं के बीच लाइन वन और टू के बीच में, लाइन वन लाइन टू इसके बीच में जो ये अंतःखंड, ये जो सेगमेंट है वो इस पॉइंट की वजह से टू इक्वल पार्ट्स में ब्रेक हो जाता है, ये यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है। तो हमें पता है यहाँ पर कि ये जो पी पॉइंट है, ये काम आप लोग खुद करोगे, ये जो पी पॉइंट है वो इस लाइन के ऊपर है, इसकी इक्वेशन हमें निकालनी है, इसके ऊपर है, इसका ही इक्वेशन हमें निकालना है। तो पक्का एक चीज होगी कि वन फाइव जो है इन चारों ऑप्शन में जब आप रख करके देखोगे तो अगर सिर्फ एक ही ऑप्शन को सेटिस्फाई करता है तो आपका आंसर वही हो जाएगा, लेकिन अगर दो या तीन को सेटिस्फाई कर गया तो दिक्कत हो जाएगी, है ना, फिर आंसर निकालने के लिए लॉन्ग मेथड पे जाना पड़ेगा। तो ये काम आप खुद करके देखोगे, इन चारों ऑप्शन में वन और फाइव रखोगे तो इसको इसको सेटिस्फाई करेगा, इन दोनों को सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो यहाँ से हमें इतना पता चल जाएगा कि जो आंसर होगा ए या डी में से कोई एक होगा, ठीक है। अब लाइन वन पे जो पॉइंट है ये, इसको हमने एक्स वन वाई वन मान लिया है, इसको हमने एक्स वन वाई वन माना है, और इस पॉइंट के coordinate x two y two मान लिए हैं, ठीक है। अब हमें पता है कि ये जो एक्स वन वाई वन है वो इसके ऊपर है और ये जो एक्स टू वाई टू है वो इसके ऊपर है, तो इनको सेटिस्फाई करेगा, इनको सेटिस्फाई करेगा, तो हम कह सकते हैं कि five x one minus y one plus में फोर इक्वल टू जीरो होगा और three x two plus four y two minus four equal to zero होगा, क्योंकि इस ये जो है ना इसके ऊपर ये पॉइंट है और इसके ऊपर ये ये पॉइंट है एक्स वन वाई वन, तो इसलिए ये इसको सेटिस्फाई करेंगे। अब इन दोनों के इक्वेशन को हम सॉल्व तो कर नहीं सकते हैं, है ना। तो हमें पता है कि जो वन फाइव है वो मिड पॉइंट है किसका?
X one Y one इस लाइन सेगमेंट का मिड पॉइंट जो है वो पी है, क्योंकि बाइसेक्ट का है, बाइसेक्ट मतलब इक्वल पार्ट में डिवाइड करना। तो हमें पता है कि x one plus x two upon two करेंगे तो वन आएगा, y one plus y two upon two करेंगे तो फाइव आएगा, ठीक है। X one plus x two equals to two और y one plus y two equal to में टेन आ जाएगा। दो इक्वेशन बन गई। अब एक्स वन की वैल्यू और वाई वन की वैल्यू हम इसमें रख देंगे, तो फाइव एक्स वन की value two minus x two minus y one की value ten minus y two plus ten four equal to में zero, ten minus five x two minus ten plus y two plus four equal to में जीरो। तो ये टेन से टेन कैंसिल, ये आया माइनस माइनस क्या माइनस इंटू कर देते हैं पूरी क्वेश्चन में, तो ये आएगा five x two minus y two minus four equal to zero और एक लाइन हमारे पास फाइव एक्स वन, ठीक है, three x two plus four y two minus four equal to zero, ये लाइन हमारे पास है। इस क्वेश्चन में एक छोटी सी मिस्टेक और है कि यहाँ पर जो है ना ये फोर नहीं होगा, ठीक है, ये फोर नहीं होगा, तो यहाँ ये फोर नहीं है, ठीक। थ्री एक्स टू और five x two minus y two minus four equal to zero, ठीक है। अगर हम इनको ऐड करते हैं तो ये कैंसिल हुआ, ये कितना आएगा eight x two is equals to eight, तब तो ये वन आ जाएगा। इस क्वेश्चन में कुछ मिसप्रिंट है, फोर लेकर के ही चलते हैं ये, ठीक है, ये फोर लेकर के ही चलते हैं। तो यहाँ पर अगर three x two plus four y two है, यहाँ पे five x two ten minus five x two minus ten plus y two, ten से ten cancel, five x two plus y two minus four equal to zero, ठीक है। तो अब हम इस पर three x two plus four y two equal to four है और इसको जरा फोर से इंटू कर लेते हैं, तो twenty x two minus four y two minus sixteen equal to zero है, ठीक है, ये इक्वल टू सिक्सटीन लिख लो। अब ये कैंसिल हुआ, twenty three x two equal to आ गया हमारे पास ट्वेंटी, तो एक्स टू की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से। एक्स टू की वैल्यू हम रख लेते हैं ज़रा किसी इसमें या इसमें किसी एक में, तो three into twenty by twenty three x two की वैल्यू प्लस में four y two my equal to four, तो यहाँ से जब four y two equal to four करोगे तो चार माइनस अस्सी बाई ट्वेंटी थ्री, तो अस्सी है चार बारह, तो twelve by twenty three four y two, तो यहाँ से वाई टू आ जाएगा हमारा फोर बाई चार दूनी आठ, एक मिनट, बीस या साठ होता है, अस्सी थोड़ी होगा ये, तो ये कितना बचेगा चार दूनी आठ, अस्सी।
बत्तीस, तो चार अट्ठे बत्तीस आएगा। वाई टू की value eight by twenty three आ जाएगी। ठीक है, अब हमें पता चल चुका है कि एक्स टू और वाई टू हमारे पास आ गया है। ठीक, जब हमारे पास एक्स टू वाई टू आ गया है तो अब हमने क्या करना है, इक्वेशन ऑफ लाइन बतानी थी ना हमें, तो एक्स टू वाई टू तो हमें हमें मिल गया है। मतलब ये जो लाइन है, ये जो लाइन है ये इस पॉइंट से पास हो रही है, है ना, इस पॉइंट से पास हो रही है और इस पॉइंट से। अगर कोई लाइन दो पॉइंट से पास होती है तो क्या उसकी इक्वेशन हम नहीं निकाल सकते? निकाल सकते हैं। किन पॉइंट से पास हो रही है? वन फाइव से, एट बाई ट्वेंटी थ्री और sixteen by twenty by twenty, twenty by twenty three इनसे पास हो रही है। क्या हम इसे निकाल नहीं सकते? निकाल सकते हैं। तो क्या आएगा, y minus y one is equals to m, m का मतलब है eight by twenty three minus five upon twenty by twenty three minus one into x minus one. ठीक है, तो ये आएगा y minus five equal to तेईस पाँच करेंगे कितना आएगा, तीन बजे पंद्रह, तीन पाँच से पंद्रह, पाँच दो दस और ग्यारह, माइनस आठ करेंगे इसमें से, माइनस आठ प्लस है ना, कितना हो जाएगा एक सौ सात, तो ये आ जाएगा one zero seven upon twenty three से ट्वेंटी थ्री नीचे वाला कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा माइनस तीन और ये बचेगा माइनस का एक सौ सात और एक्स माइनस वन, तो माइनस से minus cancel, three y minus fifteen equal to one zero seven x. अब वन जीरो सेवन एक्स इसमें दिख रहा है तो आंसर यही होगा, और किसी में वन जीरो सेवन एक्स है ही नहीं, तो बाकी चीज़ें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, तो डी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें कहा है कि दो ये जो लाइंस है ये हमेशा दो लाइंस को यानी पेयर ऑफ लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर दो पैरेलल लाइंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो H प्लस F किसके बराबर होगा? ठीक है, H प्लस F किसके बराबर होगा? तो इस कंडीशन के लिए, इस क्वेश्चन को करने के लिए हमारे पास एक कंडीशन होती है। कंडीशन क्या बोलती है, H प्लस F, पहले हम इसको कंपेयर करते हैं, A x square plus two h x y plus capital H लिख देते हैं, कैपिटल ए लिख देते हैं, b y square plus two g x plus two f y plus constant equal to zero, ये है। तो कैपिटल ए की वैल्यू नाइन आ जाएगी, टू एच की वैल्यू स्मॉल टू एच आएगी, कैपिटल बी की वैल्यू फोर आएगी, टू जी की वैल्यू सिक्स आएगी, टू एफ की वैल्यू स्मॉल टू एफ आएगी और सी की वैल्यू माइनस का थ्री आएगी। तो जब पैरेलल लाइंस होती है तो वहाँ पर एच स्क्वायर इक्वल टू एक तो ए बी होता है, ठीक है, क्या होता है h square equal to a b, एक कंप्लीट कंडीशन और होती है।
ठीक, अगर हम h square equal to a b करते हैं तो एच स्क्वायर मतलब कैपिटल में लिखना पड़ेगा ये भी, capital H square is equal to capital A B ये, तो कैपिटल एच की जगह तो स्मॉल एच है, यहाँ से भाई यहाँ से देख सकते हो कैपिटल एच की जगह स्मॉल एच है, कैपिटल ए की जगह नाइन है, कैपिटल बी की जगह फोर है, तो एच तो हमारा सिक्स आ जाएगा यहाँ से, एच स्क्वायर की वैल्यू इतनी है तो एच हमारा यहाँ से आ जाएगा। अब हमें यहाँ पे निकालना है एफ। एफ देख सकते हो कि एफ और स्मॉल एफ बराबर है, तो स्मॉल एफ निकालने के लिए आपके पास क्या रीजन होगा वो आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा, ठीक है, उसके लिए आपको यहाँ सोचना है। बाकी जब पैरेलल लाइंस होती हैं तो h square equal to a b आप लोगों ने याद रखना है, लेकिन जो स्मॉल एफ निकालना है उसके लिए थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, उसके लिए एक स्पेशल कंडीशन होगी जो आपको याद रखने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, तो उसको याद रखने का मैं आपको बता देती हूँ एक शॉर्टकट। कैपिटल, अगर ये हमारा जनरल इक्वेशन है तो आप सीधा याद रखिए, अगर दो लाइन पैरेलल हैं, capital A upon capital H, capital H by B, ये तो वही हो गया h square equal to a b, ठीक है, equal to g by F. तो ये आप याद रखोगे तो इजीली आप क्वेश्चन को कर पाओगे। Capital H A by H, H by B, G by F, बस ये बात, बात याद रखना। तो ये h square equal to a b ही है एक तरीके से देखा जाए, ठीक है। तो एच हमें सिक्स पता चल गया है, कैपिटल बी की वैल्यू फोर है, कैपिटल जी हमें पता है थ्री, और कैप-, यहाँ से कैपिटल जी पता चल जाएगा, और कैपिटल एफ हमें पता नहीं है, तो ये आ गया थ्री टू जा सिक्स, टू टू जा फोर, तो एफ कितना आ गया two, H plus F, H six है, एफ टू है, तो एट आंसर हमारा यहाँ पर आ जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा है कि इसका सेंटर निकालना है। जब भी किसी कोनिक का सेंटर निकालना हो तो बहुत इजी होता है। क्या, इसको पहले एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो, ten x minus six y plus twenty two equal to zero आएगा, ठीक है। अब वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंशिएट करो, वाई के रिस्पेक्ट में जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, minus six x plus ten y plus minus twenty six equal to zero. इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करना है और कुछ नहीं, ठीक है। सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। इनको हम थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं, ठीक है। इन दोनों को सॉल्व करके एक्स वाई की वैल्यू निकालोगे वही आंसर हो जाएगा। बस इतना काम करना होता है किसी भी कोनिक का सेंटर निकालने के लिए, ठीक है। अगर मैं इनको दोनों को छोटा करना चाहूँ तो दोनों टू टू से डिवाइड हो जाते हैं, टू फाइव जा टेन एक्स, टू थ्री जा टू इलेवन जा, टू थ्री जा टू फाइव जा टू थर्टीन जा। अब ऑप्शन से ही उठा करके देख लो ना, जीरो वाला ज़्यादा आसान पड़ता है तो जीरो रख करके देखो, five into zero minus three into three plus eleven, क्या ये चीज़ जीरो बन रही है? नहीं बन रही है, इसका मतलब ये तो ऑप्शन नहीं होगा आंसर, ठीक है। अब बी ऑप्शन रख के देखते हैं, five into minus one minus three into two minus eleven है, माइनस पाँच प्लस इलेवन माइनस छः, ये तो ऑप्शन सूट कर रहा है, ठीक है। अब ये ऑप्शन सूट कर रहा है तो इसे ही रख करके देख लो इस वाले में भी, minus three minus one plus five, options दोनों इक्वेशंस में रख करके देखो किसको सूट करते हैं किसको नहीं करते हैं, किसको सेटिस्फाई करते हैं किसको नहीं करते हैं।
माइनस थर्टीन, तो थ्री प्लस टेन ये कर रहा है, यानी ये जो ऑप्शन है दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसका आंसर हमारा यही हो जाएगा। Centre of the circle passing through the points, ठीक, तो यहाँ पर क्या है कि पॉइंट्स देख लो कहाँ कहाँ बनते हैं। टू जीरो हमारा कहीं यहाँ पड़ेगा, ए पॉइंट बोल दिया इसको हमने। Zero six one two three four five six, ये हमारा ये पड़ेगा बी पॉइंट, और फाइव वन फाइव वन कहीं यहाँ पड़ेगा। इन तीनों पॉइंट से जो है कोई सर्कल पास हो रहा है, तो अगर इन तीनों पॉइंट से कोई सर्कल ऐसे पास हो रहा है, ठीक है, इन तीनों पॉइंट से सर्कल पास हो रहा है, तो अगर मैं, ठीक है, अगर हम इनको ऐसे मिला दें, ये अब यहाँ पे जरा थोड़ा सा चेक कर लो कि ये कहीं राइट एंगल ट्रायंगल वगैरह तो नहीं बन रहा है, वो चीज़ चेक करनी पड़ेगी। अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा होगा तो बहुत ईजी हो जाएगा हमारे लिए काम, ठीक है। तो ए पॉइंट जो है वो हमारा टू जीरो था, ठीक है, जीरो सिक्स और टू जीरो ये जो हमारा ट्रायंगल बना है बी ए सी, ठीक है, ये है हमारा zero six two zero five one. इनके बीच के डिस्टेंस निकालते हैं, ये डिस्टेंस निकाले तो कितना आएगा, जीरो माइनस टू का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर, सिक्स माइनस जीरो का स्क्वायर यानी सिक्स का स्क्वायर, छत्तीस अंडर रूट में ये डिस्टेंस आई। ये निकाल के देखो पाँच माइनस दो तीन का स्क्वायर यानी नौ, एक माइनस जीरो यानी एक, ये इतनी आई। और ये वाले डिस्टेंस निकालो जरा, छः माइनस एक पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस, ये ये इतनी आई। तीनों डिस्टेंस इतनी आ रही, सबसे बड़ी इसमें ये है रूट फिफ्टी, ये रूट टेन है और ये रूट चालीस है। अब हम देख सकते हैं कि अगर इसका स्क्वायर किया जाए और इसका स्क्वायर किया जाए और ऐड किया जाए तो ये बनता है फिफ्टी बन जाएगा। Forty plus ten equal to fifty हो रहा है। इसका मतलब है यहाँ पाइथागोरस थ्योरम फुलफिल हो रही है, और पाइथागोरस थ्योरम अगर फुलफिल हो रही है तो हम बोल सकते हैं कि ये वाली साइड का स्क्वायर ये वाली साइड का स्क्वायर इस साइड के बराबर है, दैट मीन्स ये क्या है, हाइपोटेन्यूस है। तो यानी ये जो है हमारा हाइपोटेन्यूस है, अगर ये हाइपोटेन्यूस है तो ये 90 होगा। अगर ये 90 बन रहा है किसी भी सर्कल के अंदर एक लाइन ऐसे बनी है और ऐसे ऐसे, अगर ये 90 है तो इसके सामने वाला जो ये हाइपोटेन्यूस होता है ये पक्का सर्कल का डायामीटर होता है, दैट मीन सेंटर इसका यहाँ होगा। सेंटर अगर यहाँ पर होगा तो हमें पता है ये डायामीटर का मिड पॉइंट भी होगा। डायामीटर का मिड पॉइंट है तो ऐड करो आधा, zero plus five five by two इसमें है इसमें है, six plus one seven by two, तो डी ऑप्शन हमारे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। If the slope of the line.
इस if the slope of one of the lines represented by this, ये दो लाइंस हैं, इसकी जो एक लाइन की स्लोप है, ठीक है, एक लाइन की स्लोप m1 है, दूसरे लाइन का स्लोप m2 है, तो जो m1 है is square of the slope of other line, m2 का स्क्वायर के बराबर है, ठीक है। अब हमें पता होता है अगर इस फॉर्म में कभी इक्वेशन दिया हुआ हो a x square plus two h x y plus b y square, अगर इस फॉर्म में कभी इक्वेशन दिया हुआ होता है तो दोनों लाइंस की स्लोप का जो सम होता है वो minus two h upon b होता है, और दोनों लाइंस का स्लोप का जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो ए अपॉन बी होता है, ठीक है। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं एक इक्वेशन ही हमें ये दे दी गई है, तो m one plus m two क्या हो जाएगा भाई, m one plus m two अगर हम कहें ये होगा, ठीक है, तो टू एच माइनस सिक्स के बराबर, तो टू एच जो है माइनस सिक्स के बराबर है, तो एच की वैल्यू तो माइनस थ्री, एच की वैल्यू माइनस थ्री यहाँ पे रखेंगे तो सिक्स अपॉन बी, बी की वैल्यू क्या है, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट है बी यानी वन, तो यहाँ पर वन आ जाएगा। और m one into m two, m one into m two कितना है, ए अपॉन बी, ए का मतलब तो ए ही है, स्मॉल ए, ए का मतलब यहाँ से देखोगे तो स्मॉल ए है, क्वेश्चन से देखोगे तो ए का मतलब स्मॉल ए है, अपॉन में बी आएगा जो कि हमारा वन है, तो ये हमें मिल गया है, ठीक है। अगर मैं यहाँ एम वन की जगह एम टू स्क्वायर रख दूँ, एम वन की वैल्यू रख दूँ क्योंकि मुझे पता है एम वन जो एम टू का स्क्वायर के बराबर है और एम टू यहाँ पर, तो ये ए हो जाएगा, तो एम टू का क्यूब जो होगा वो ए हो जाएगा, इतना तो यहाँ पे पता चल गया। अब इसको सॉल्व करते हैं, एम वन की जगह एम टू स्क्वायर रखते हैं plus m two minus six, ये क्वाड्रेटिक बन गई। क्वाड्रेटिक अगर आप सॉल्व करोगे तो m two plus three m two minus two ये आएगा इसका इक्वल टू जीरो, तो एम टू की वैल्यू माइनस थ्री और टू आएगा, ठीक है। तो एम टू की वैल्यू अगर हम पॉजिटिव या नेगेटिव दोनों में से कोई भी अगर लेते हैं, क्योंकि दोनों पॉसिबल है स्लोप होना, ठीक है, तो अगर टू लेंगे तो ए की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ पे रखो टू, एट आएगा, माइनस थ्री रखोगे तो माइनस का ट्वेंटी सेवन आएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, A option. Distance of a point this from the centre of this circle, जो सर्कल है उसके सेंटर के जो कोऑर्डिनेट दिए हैं वो हमें two plus three cos theta minus four plus three sine theta दिया, ये सेंटर ऑफ सर्कल हमें दिया हुआ है, ठीक है। क्या दिया है, सेंटर ऑफ सर्कल दिया हुआ है। तो जो हमें सेंटर ऑफ सर्कल दिया हुआ है तो ये जो दिया है, ठीक है, इस सेंटर की सर्कल से डिस्टेंस निकालनी है, डिस्टेंस सॉरी ये एक सर्कल है, ये कोई पॉइंट भी है, इस पॉइंट से इसकी डिस्टेंस निकालनी है, ठीक है। अब डिस्टेंस तो निकाल लेंगे, ये पॉइंट तो पता हो तभी तो डिस्टेंस निकालेंगे, ये पॉइंट ही पता नहीं है, मतलब सेंटर ही पता नहीं है। तो एक्स की जो वैल्यू दी है वो दी है x equal to two plus three cos theta, y दिया है हमें minus four plus three sine theta. अगर मैं यहाँ से साइन स्क्वायर, साइन और कॉस को अलग अलग कर दूँ बिल्कुल, तो पहली इक्वेशन से ये आएगा।
दूसरी इक्वेशन से साइन कॉस को अकेला कर दिया। अब मुझे पता है दोनों इक्वेशंस को स्क्वायर करके ऐड करूंगी तो x minus two by three का whole square y plus four by three का whole square is equals to sine square cos square plus sine square that means one, यानी x माइनस टू का whole square plus y minus minus four का whole square equal to three का स्क्वायर। दैट मीन्स अगर मुझे यहाँ पर सेंटर की बात करनी है तो सेंटर क्या होगा, टू और माइनस फोर, तो ये सेंटर हो जाएगा मेरा। सेंटर निकल गया, सेंटर ये हो गया टू माइनस फोर, और जो पॉइंट है वन माइनस टू, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस मुझे निकालना है, क्या हो जाएगा, वन माइनस टू का होल स्क्वायर यानी माइनस वन का square minus two plus four यानी टू का स्क्वायर, तो अंडर रूट फाइव आएगा। ऐड कर देते हैं इनको, अंडर रूट में कर देते हैं, तो रूट फाइव इसका आंसर यानी बी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। The equation of the line bisecting the angles, ये जो पेयर ऑफ लाइन है ये ऐसे बन गई, लेकिन जब ये ऐसे बनी तो एक एंगल ये बनेगा और एक एंगल हमारा ये बनेगा। तो अब हमें इन दोनों एंगल्स को बाइसेक्ट करने वाली इक्वेशंस, लाइन का इक्वेशन बताना है, यानी एक लाइन ये बताओ, एक लाइन ये बताओ, इसकी और इसकी इक्वेशंस बतानी है क्या होंगी, ठीक है, इसका और इसका इक्वेशन बतानी है क्या होंगी। तो इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करते हैं, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है वो आप याद कीजिएगा। अगर हमारे पास इक्वेशन है x square plus b y square plus two h x y equal to zero, अगर हमारे पास पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का ये इक्वेशन हमें दिया हुआ है, ये इक्वेशन होता है ओरिजिन से पास होने वाला, तब equation of line bisecting the angles between the pair of lines, between the pair of lines यानी दिस दिस, ठीक है, इसके लिए equation of line bisecting the angles between the pair of line this, ठीक है, तो ए की वैल्यू थ्री है, बी की वैल्यू हमारे पास माइनस टू है, सी की वैल्यू जो है सी नहीं है, एच की वैल्यू हमारे पास minus one by two plus one by two होगी, ठीक है। तो वो जो इक्वेशन ऑफ लाइन होती है जो इन दोनों के पेयर को के बीच में बनने वाले एंगल को बाइसेक्ट करती है, वो हमारी होती है x square minus y square upon a minus b x into y by h. तो एक्स स्क्वायर कितना है, वही रहेगा ये तो, upon a minus b three plus five हो जाएगा, एक्स इंटू वाई एच हमारा वन बाई टू, बस इसको सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा। कितना आएगा, ये आएगा एट, एट को इधर पहुंचा दो, ये वन बाई टू यहाँ से इधर आएगा तो ये वापस टू इधर ही आएगा, सिक्सटीन हो जाएगा ये। अरे यार कुछ गलत कर दिया, ये थ्री माइनस माइनस टू था और ये हमारा वन बाई टू, तो ये तो हमारा फाइव होगा ना, ठीक है, ये वन बाई टू यहाँ टू आ जाएगा, तो ये फाइव यहाँ से हटेगा तो टेन हो जाएगा यहाँ पर, तो ये आंसर हो जाएगा x square minus y square minus.
ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इन दो लाइंस को बीच में बनने वाले एंगल ये रहे, ठीक है। इनको बाइसेक्ट करने वाली इन दोनों लाइन का जो इक्वेशन होता है वो इससे निकलता है, ठीक है। Equation of plane containing x axis, हमें एक प्लेन का इक्वेशन बताना है जो एक्स एक्सिस को कंटेन करे। अगर कोई भी प्लेन एक्स एक्सिस को कंटेन करता है तो उसमें एक्स वाला टर्म नहीं होगा, ये होगा आंसर, ठीक है। उसमें एक्स वाला टर्म नहीं होता है, एक्स वाला टर्म नहीं होगा, B Y plus C Z होगा आंसर। एक्स वाई प्लेन में दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे, एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे दो चरों एक्स और वाई रैखिक समीकरण का एक युग्म दर्शाती है। एक लाइन है दूसरी उसके ऊपर ही है, तो ऐसे में हमेशा असीमित हल होते हैं। ऐसे में क्या होते हैं, हमेशा असीमित हल होते हैं, ठीक है। बहुत सारे इनफाइनाइट इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस होते हैं इस केस में। अब इसने कहा है यदि सरल रेखा एल वन बाय टू के रूप में वाई इंटरसेप्ट है, मतलब अगर ऐसे कोई लाइन जा रही है तो ये वाला जो चीज़ है वो वाई, वो हमारा वन बाय टू इंटरसेप्ट है, जो कि सी की वैल्यू वन बाय टू है, ठीक है। किसी भी लाइन की जो इक्वेशन होती है वो y equal to m x plus c होती है, अगर हमें इंटरसेप्ट दिया हो तो y equal to m x plus c, c की जगह पे वन बाय टू, अगर इंटरसेप्ट दिया है तो y equal to m x plus c जो हो जाएगा ये हमारे लाइन की इक्वेशन हो जाएगा। तो सरल रेखा एल वन बाय टू के रूप में वाई इंटरसेप्ट है, तो वाई इंटरसेप्ट मतलब y equal to m x plus c अगर लाइन का इक्वेशन था तो सी की वैल्यू इंटरसेप्ट हमें दिया हुआ है वन बाय टू, ठीक है। अब बोलता है क्या, और ये जो लाइन है इन दोनों के रूप में दिए गए दो चरों एक्स और वाई में समीकरण के युग्म के हल से गुजरती है। वो कह रहा है कि ये जो लाइन हमने बनाई है ना, ये वाली जो लाइन है वो इस लाइन और इस लाइन, ये दोनों लाइन ऐसे अगर कट कर रही हैं तो ये जो इनका पॉइंट है इस पॉइंट से ये लाइन पास होती है, कौन सी, ये वाली लाइन पास होती है। दैट मीन्स इनका इंटरसेक्शन पॉइंट, दोनों लाइंस का इंटरसेक्शन पॉइंट हम इस लाइन के इक्वेशन में रख सकते हैं। तो ये थ्री एक्स प्लस में four y equal to eleven, इसको मैं टू से इंटू करती हूँ, fourteen x minus four y equal to six, cancel, seventeen x equal to seventeen, x की वैल्यू वन, एक्स की वैल्यू वन, तो three into one plus four into y equal to eleven, तो four y equal to eight, y equal to two, तो जो पॉइंट आएगा वन टू, इन दोनों लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट आया वन टू, और इसी पॉइंट से पास हो जाती है तीसरी, ये वाली पास होती है। अगर ये पास होती है तो y की जगह टू, एक्स की जगह पे one plus one by two, तो ये आएगा थ्री बाय टू, तो x की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाय टू, ठीक है। x की वैल्यू हमारे पास कितना आता है, थ्री बाय टू आता है। तो कहता है कि वो जो तीसरी लाइन थी एक्स अक्ष से सरल रेखा एल, तो ये जो एक्स एक्सिस से ये वाली जो लाइन थी द्वारा बनाया गया कोण कितना होगा, तो ये एंगल बताना है हमें कितना होगा, ठीक है, ये एंगल बताना है कितना होगा।
ये यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया। Y की वैल्यू हमने कितने निकाला है, टू, एम, एक्स की वैल्यू वन प्लस हाफ कितना आएगा, two minus one by two equal to M आना था थ्री बाय टू, एक्स नहीं एम आना था थ्री बाय टू, तो एम की वैल्यू थ्री बाय टू आ रही है, ठीक है। तो एम इक्वल टू क्या होता है, टेन थीटा होता है, तो tan theta is equals to one by two, तो थीटा कितना आएगा, थीटा आ जाएगा इतना, बी ऑप्शन। इसमें कहा है कि ये जो इक्वेशन है C is not equal to zero को रिप्रेजेंट करती है, तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन कितना होगा, क्या बोल रही हूँ मैं। इसने कहा है कि ये जो इक्वेशन है C is not equal to zero है, तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में क्या कंडीशन फुलफिल होगी, हमें पता होता है क्या भाई। पहले से जनरल इक्वेशन से कंपेयर करते हैं। जनरल इक्वेशन क्या होती है, A X square plus B Y square plus two H X Y plus two G X plus two F Y plus C equal to zero, ये हमारा जनरल इक्वेशन होता है, ठीक है। इसको मैं कैपिटल सी लिख रही हूँ क्योंकि क्वेश्चन में स्मॉल सी लिखा है, तो कंपेयर कर लो इसको ज़रा। तो कैपिटल ए की value small A, capital B की वैल्यू स्मॉल बी है, और टू एच ये वाली चीज़ है ही नहीं, ये चीज़ अगर है नहीं तो एच की वैल्यू ज़ीरो है, और इसको अगर करोगे तो जी की वैल्यू सी बाय टू आएगी और यही वैल्यू कैपिटल एफ की भी आएगी, ठीक है, और कैपिटल सी जो है वो ज़ीरो है, ठीक है, कांस्टेंट हमारे यहाँ पर ज़ीरो है। अब पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को क्योंकि रिप्रेजेंट करती है तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में कंडीशन होती है A B C, A B C plus two F G H minus A minus B minus C F square capital F G square H square, ये जीरो होता है। A B C, A B C, C zero है तो portion zero plus two F G H, H zero है तो ये भी जीरो, माइनस ए, ए का मतलब ये हुआ एफ, एफ की वैल्यू सी बाय टू है तो ये हो गया C square by four, B की वैल्यू स्मॉल बी है, जी की वैल्यू भी सी बाय टू है तो C square by four, H की वैल्यू जीरो है तो यहाँ पर बस जीरो लिख दिया। तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लिया, C square by four common ले लिया, A plus B equal to zero आ जाता है, सी हमारा जीरो के बराबर नहीं है तो ये चीज़ जीरो के बराबर नहीं होगी, और ये चीज़ जीरो के बराबर नहीं है तो ये जीरो होगा, ये जीरो होगा, तो ए ऑप्शन आंसर हो जाएगा। If the equation represent a pair of straight line, same तरह का क्वेश्चन है कि इसको पहले तो हम जनरल उससे कंपेयर करते हैं किससे, A X square, A X square plus B Y square plus two H X Y plus two G X plus two F Y plus constant equal to zero, ठीक है। तो ए की वैल्यू क्या है, कंपेयर कर लो इस दोनों को, कंपेयर करते हो कैपिटल ए जीरो आता है, कैपिटल बी भी जीरो आता है, कैपिटल एच की value small H by two आती है, कैपिटल जी की value small G by two आती है, कैपिटल एफ की value small F by two आती है, और कैपिटल सी की वैल्यू स्मॉल माइनस सी आता है, माइनस स्मॉल सी आता है। अब पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है, ये चीज़ मैंने बहुत कराई है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है तो A B C minus plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square, ये होता है, ये ज़ीरो होता है। अब हमें पता है ए बी ज़ीरो है तो ये चीज़ तो हटाई दो, ये ज़ीरो ही हो जाना है, ये भी ज़ीरो हो जाना है, और क्या ज़ीरो है, और कोई ज़ीरो नहीं है। टू एफ की वैल्यू है small F by two, G की वैल्यू भी small G by two, H की वैल्यू भी स्मॉल एच बाय टू, तो टू से two cancel, F G H by four आ गया। माइनस सी का मतलब है माइनस सी, कैपिटल सी की जगह इस माइनस सी रखेंगे, स्मॉल सी, एच की वैल्यू है स्मॉल एच बाय टू, तो इसका भी स्क्वायर इक्वल टू में ज़ीरो, तो ये आएगा F G H by four plus C H square by four. तो यहाँ से एच कॉमन लोगे तो एफ जी प्लस फोर भी कॉमन ले लिया नीचे वाला, और एच भी कॉमन लिया और फोर भी कॉमन लिया, G H F G plus C H zero. तो F G plus C H कितना हो गया भाई, F G plus C H zero आएगा, तो F G plus C H ये रहा सी ऑप्शन में, ये रहा, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब इसमें फिर से कहा है कि ये जो लाइन है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करती है, तो उनके बीच का डिस्टेंस निकालो। क्या निकालना है उनके बीच का डिस्टेंस, ठीक है। तो डिस्टेंस जो निकलती है वो हमेशा पैरेलल लाइंस के बीच में निकलती है। किसके बीच में निकलती है डिस्टेंस? पैरेलल लाइंस के बीच में। तो पहले ये देखना पड़ेगा कि ये दोनों लाइन जो है वो पैरेलल हैं या नहीं है। पैरेलल के लिए मैंने आपको बताया था, पहले इसको कंपेयर करते हैं किससे, A X square plus two H X Y plus B Y square plus two G X plus two F Y plus constant equal to zero. तो ए की वैल्यू वन आती है, एच की वैल्यू रूट टू आती है, बी की वैल्यू टू आती है, जी की वैल्यू टू आती है, एफ की वैल्यू टू रूट टू आती है, सी की वैल्यू वन आ जाती है। कंपेयर आप लोग कर सकते हो, ठीक है। अब हमें पता है कि डिस्टेंस निकालनी तो दो पैरेलल लाइंस के बीच में ही हमेशा डिस्टेंस होती है, तो दो पैरेलल लाइन के बीच में अगर डिस्टेंस होगी तो उसकी कंडीशन क्या थी, A upon H equal to H upon B equal to G upon F. पहले ये चीज़ चेक कर लो ये है भी या नहीं। H E square equal to A into B है, ये था ना, ये बताया था, है। और एच अपॉन बी, एच की वैल्यू इतना है, बी की वैल्यू इतना है, जी कितना है टू और एफ कितना है टू रूट टू। तो क्या ये दोनों चीज़ें बराबर हैं? हाँ बराबर हैं। तो इसका मतलब दोनों लाइंस पैरेलल हैं, पैरेलल हैं तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, डिस्टेंस निकाल सकते हैं। अगर पैरेलल है तो डिस्टेंस निकाल सकते हैं। डिस्टेंस निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होगा, D is equals to two under root G square minus A C A into A plus B, ठीक है। तो टू रूट जी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है फोर, ए सी की वैल्यू कितनी है देख करके बताओ वन, ए की वैल्यू वन है, ए प्लस बी कितना है थ्री है, तो कितना आएगा ये three by three cancel, two आ जाएगा आंसर। तो डिस्टेंस कितना होगा टू आ जाएगा। तो इसका आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा।
ये जो दिया हुआ है इक्वेशन रिप्रेजेंट, ये किसको रिप्रेजेंट करता है? तो वही ए की वैल्यू टू, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए होता है, बी जो होता है वो वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है, लेकिन यहाँ तो जेड स्क्वायर भी आ गया। अगर यहाँ जेड स्क्वायर भी आ गया तो जो चीज़ हम कर रहे थे वो नहीं है ये। इसका मतलब ये हुआ जो हम अब तक कर रहे थे वो नहीं है, थ्री डी में चला गया, ठीक है। वो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन वाला कोनिक सेक्शन वाला सीन चल रहा था, पूरा चैप्टर जो था वो कोनिक सेक्शन वाले क्वेश्चन थे। यहाँ पर जेड स्क्वायर भी आ जाता है, X square Y square Z square अगर आ गया है तो थ्री डी वाला सीन चलेगा। ऑप्शन में भी देखोगे cylinder, ellipse, cylinder, hyper, cylinder, sphere, pair of plane, ये चीजें दी हुई है। तो इसको हम कंपेयर करते हैं A X square plus B Y square plus C Z square plus two F Y Z plus two G Z X plus two H X Y equal to में ज़ीरो। तो ए की वैल्यू कितनी आएगी टू, बी की वैल्यू कितनी आएगी माइनस सिक्स, सिक्स की वैल्यू कितनी आएगी माइनस का ट्वेल्व, एफ वाई जेड। इसको जरा इससे कंपेयर करोगे तो एफ नाइन आएगा, इसको इससे कंपेयर करोगे तो जी हमारा वन आएगा, इसको इससे कंपेयर करोगे तो एच हमारा वन बाय टू आएगा, ठीक है। ठीक, ये सारी वैल्यूज हमें पता चल गई हैं। इसके बाद हमें क्या चेक करना है, अगर ये पेयर ऑफ प्लेन को रिप्रेजेंट करता है तो यहाँ पर A B C plus two F G H minus, किसी को भी रिप्रेजेंट करे आपको ये चेक करना है। ये चीज़ वही है जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में थी, ठीक है, ये चीज़ वही है जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में थी। ये चीज़ अगर हम चेक करते हैं तो ये अगर हमारा ज़ीरो आ जाएगा, ये काम आप लोग खुद करोगे, ए बी सी सब वैल्यूज हैं, ये चीज़ अगर ज़ीरो आ गया तो ये आपका पेयर ऑफ प्लेन को रिप्रेजेंट करेगा। इतना काम आप लोगों ने इस क्वेश्चन में खुद करना है, ठीक है, बस, क्योंकि कैलकुलेशन ज़्यादा हो जाएगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। General equation of the cone of second degree, cone है बट सेकंड डिग्री का है, याद रखना कोन की इक्वेशन क्या है, सेकंड डिग्री की, और जनरल इक्वेशन बतानी है। लेकिन ये जो कोन होगा वो कोऑर्डिनेट एक्सिस से पास होना चाहिए, तो उसकी इक्वेशन ये होती है। ये nvs में क्वेश्चन आया हुआ है, यूपीपीएससी जीआईसी में क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत सारे एग्जाम्स में आया हुआ है, इसको तो रट लेना बस, ठीक है। तो general question of cone of second degree which passes through the coordinate axis, ठीक है, जो एक्सिस होती है ना X Y Z axis, X Y Z तीनों एक्सिस, तो जो भी कोन होगा वो इन तीनों एक्सिस से पास होगा, ये ध्यान रखना है। जो भी हमारा कोन बना हुआ होगा वो इन तीनों एक्सिस से अगर पास होता है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, तो उसके जो कोन की इक्वेशन होती है वो ये होती है।
ठीक है, कोन की इक्वेशन क्या होती है हमारी, वो होती है जो मैंने बता दिया। इसका प्रूफ है लेकिन मैं प्रूफ नहीं करा रही हूँ, आपको बस इतना याद रख लेना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, शॉर्ट नोट की तरह इसको याद रखना, क्योंकि ये nvs में पता नहीं किस एग्जाम में आया था, nvs या kvs किसी में तो आया था, जब मैंने दिया था तो आया था, इतना मैं आपको बोल सकती हूँ। कोनिक रिप्रेजेंट, ये जो कोनिक है किसको रिप्रेजेंट करता है, तो ये कोनिक वही सिंपल हमें पता है ए इक्वल टू में इलेवन है, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट बी होता है, ये पूरा लिख करके बता देती हूँ कभी आप लोग कंफ्यूज हो जाए। A x square plus b y square plus two g two h x y plus two g x plus two f y plus c equal to zero. A की वैल्यू इलेवन है, बी की वैल्यू फोर्टीन है, एच की वैल्यू माइनस टू है, जी की वैल्यू माइनस टू, टू जो फोर, टू नाइन एटीन, एफ की वैल्यू माइनस ट्वेंटी टू है, सी की वैल्यू सेवेंटी वन है। ये कंपेयर तो आप लोग कर सकते हो। अब वही निकालना है, A B C plus two F g h minus A F square minus b g square minus c h square equal to क्या आएगा। अगर ये वैल्यू आ गई आपकी जीरो तब तो हो जाएगा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, ठीक है, ये काम आप लोग खुद करोगे, कैलकुलेशन वाला पोर्शन मैं नहीं करा रही। अगर ये वैल्यू आपकी आ गई नॉन जीरो, जीरो आ गई तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा, लेकिन अगर आ गई नॉन जीरो फिर आपने चेक करना है h square minus a b. अगर h square minus a b आप चेक करते हो, ये आ गया लेस देन जीरो, तब तो ये होगा आपका ellipse, ellipse greater than zero पर हाइपरबोला, ठीक है, ग्रेटर देन जीरो पर क्या होगा, हाइपरबोला, ठीक है, ये चीज चेक कर लेना। और अगर सर्कल ये होता तो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट सेम होता और ये चीज होती ही ना, एक्स इंटू वाई वाली जो टर्म होती है वो ना होती। ये काम आप खुद करोगे, अब डी आंसर है इसका। Angle between the straight line, ये दो लाइन्स हैं इनके बीच का एंगल। अब मैं क्वेश्चन को करने का तरीका आपको बता रही हूँ क्योंकि इसमें कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा होगी, वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा और लैपटॉप बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है बनाते बनाते वीडियो को, तो इस वजह से मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। तो कैलकुलेशन वाला पोर्शन प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा सॉल्व खुद कर लें, आंसर आपको बताया हुआ है, ठीक है, तो उतना आप लोग कोऑपरेट कर सकते हो मेरे साथ, ठीक है। एंगल फर्स्ट लाइन हमारी ये है, जब भी एंगल की बात आती है दो लाइंस के बीच में तो वहां पर आपको पहले स्लोप निकालना होता है। तो अगर हम इसका स्लोप निकालना चाहते हैं, स्लोप यानी एम, स्लोप निकालना है, स्लोप ही हमारा d y upon d x होता है, तो one plus root three into y dash equal to zero, तो यहाँ से y dash is equal to minus one by root three. इसी तरीके से जो दूसरी लाइन है इसको भी डिफ्रेंशिएट अगर हम करें एक्स के रिस्पेक्ट में तो ये आएगा इतना, तो वाई डैश यहाँ से कितना आएगा रूट थ्री। अब एक की स्लोप इतनी है, दूसरे की स्लोप इतनी है, दोनों को इंटू करके अगर माइनस वन आता है तो हमेशा दोनों लाइंस के बीच में नाइन्टी का एंगल होता है। अगर दो लाइंस की स्लोप को मल्टीप्लाई करके माइनस वन आता है तो उनके बीच में हमेशा नाइन्टी का एंगल होता है, तो आंसर डी होगा।
दो चरों एक्स और वाई, यानी दो वेरिएबल्स हैं एक्स और वाई में समीकरण की एक युग्म, ठीक है, एक लाइन ये है, एक लाइन ये, दो इक्वेशंस का जो पेयर है वो इस बिंदु पर एक दूसरे को काटता है, ठीक है। तो दो सरल रेखाओं द्वारा ग्राफिक रूप से दर्शाया किया गया है, तो दिए गए समीकरणों का हल क्या होगा? अगर दो लाइंस इस पॉइंट पर कट कर रही हैं तो उनका जो समीकरणों का हल होगा, जो इक्वेशंस का सॉल्यूशन होगा, वो ये पॉइंट ही तो होगा। दैट मीन्स ये ही होगा, x की value a plus b by two, y की वैल्यू टू ए बी होगा, और कुछ नहीं। इस क्वेश्चन में कहा है कि ए बी सी डी जो भी बना हुआ है, ए बी सी और D, area of A B C D, D B C, ठीक है, और ए बी सी। ट्रायंगल पहले एरिया निकालते हैं हम ए बी सी का। तो अगर हम ए बी सी का एरिया निकालना चाहें, ठीक है, इस ट्रायंगल का एरिया निकालना चाहें तो तीन पॉइंट्स अगर हमें पता होते तो ट्रायंगल का एरिया हम इजीली निकाल सकते हैं। तो area of D B C upon area of A B C, ये निकाल लेते हैं ज़रा। तो डी बी सी के लिए हमें क्या लेना पड़ेगा? डी बी सी के लिए डी बी सी पॉइंट चाहिए, डी इसे बनाने की भी जरूरत नहीं है, डी बी सी ये तीनों ही तो है डी बी सी। तो ये तीनों पॉइंट्स को जरा हम सॉल्व करके एरिया निकालते हैं, ठीक है। क्या होता है, one by two under root, sorry one by two x one y two minus y three plus x two y three minus y two plus x three y one minus y two, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। इससे हम निकालेंगे, अपॉन में क्या रहेगा, वन बाय टू और सेम फॉर्मूला, ठीक है। तो वन बाय टू से तो वन बाय टू कैंसिल होगा। अब यहाँ पर देख लो जो तीन पॉइंट्स है, डी बी और सी, डी में कौन है एक्स थ्री एक्स, बी में कौन है माइनस थ्री फाइव, सी में कौन है फोर माइनस टू, इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इसकी ज़रूरत है ही नहीं हमें, तीनों पॉइंट्स, ठीक। तो ये आ जाएगा एक्स वन का मतलब हो जाएगा एक्स वन हो जाएगा ये, प्लस एक्स टू हो जाएगा ये, प्लस एक्स थ्री हो जाएगा फोर, ठीक है। अब इसमें से इसको माइनस करना है, यहाँ पे वन आएगा, इसमें से इसको माइनस करना है।
अब इसमें से इसको अपॉन में डीबीसी हो गया, एबीसी, एबीसी क्या है? छः तीन माइनस तीन पाँच चार माइनस का दो, ठीक है, छः X one X two X three, ठीक है। तो यहाँ पर X one plus X two plus X three, ठीक है। This minus this seven, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, this minus this minus five, this minus this eight, sorry minus two, तो कितना आया? सेवन एक्स माइनस ये कितना आएगा? Six plus nine x plus twelve x plus two minus twenty upon में सात छः बयालीस, पाँच दिया पंद्रह माइनस आठ, पंद्रह में से आठ गए सात आएगा, सात और बयालीस कितने हो गए? फोर्टी नाइन, नीचे फोर्टी नाइन। ये कितना है? माइनस टू एक्स, ये कितना है? माइनस थ्री एक्स, तीन एक्स, तो दस एक्स हो जाएगा ऊपर, टेन एक्स, और ये माइनस चौदह, टेन एक्स माइनस चौदह अपॉन में क्या आ रहा है? फोर्टी नाइन। अब कहीं कैलकुलेशन गड़बड़ हो गई है तो दिक्कत हो जाएगी। एरिया का जो रेशो है इतना दे रखा था, ठीक है, कहीं जरूर गड़बड़ हुई होगी पक्का, एक बार दोबारा करके देख लेते हैं। देखो सेवन एक्स, यहाँ से नाइन एक्स प्लस बारह, यही गड़बड़ हो गई है। कितना हुआ? आठ आठ सोलह, सोलह बारह कितने होते हैं? ट्वेंटी एट, ठीक है। तो इसे सॉल्व करते हैं, अट्ठाईस दूनी छप्पन एक्स, चौदह दूना अट्ठाईस, चार तिया बारह एक सौ बीस, नौ तिया सत्ताईस, ठीक है। कितना आया? छप्पन एक्स इक्वल टू सत्ताईस, और ये सत्ताईस और ये सत्ताईस, कितना हुआ? सत्ताईस दूनी चौवन और एक पचपन, तो पचपन इसमें ऐड होगा, कितना आ जाएगा? एक सौ पिछहत्तर और एक्स, तो यहाँ से वैल्यू आ गई एक सौ पिछहत्तर बटे छप्पन, एक्स की वैल्यू निकालनी थी हमें, कितना है? एक सौ पिछहत्तर बटे छप्पन, जो कि ऑप्शन में नहीं है। देखो कटता है किसी से? तीन से कटता है? नहीं कटता है।
सात से सात अठे छप्पन, सात से पच्चीस बारी, तो पच्चीस बटे आठ आंसर होगा। ठीक है, ये आंसर जाएगा इसका। अब इस ट्रायंगल, इस क्वेश्चन में हमें कहा है कि x one y one, x two y two, x three y three, x four y four, चार बिंदु हैं। ठीक, ये हमारी लाइन है, A point, A one, A two, A three, A four. A one A two को पी वन एक अनुपात एक में तोड़ता है, पी वन एक अनुपात एक में। ए वन के coordinate x one y one, A two के coordinate x two y two. तो इससे हम बोल सकते हैं कि पी वन के जो कोऑर्डिनेट होंगे वो x one plus x two upon two, y one plus y two by two होंगे। अब कहा है कि पी वन ए थ्री यानी ये डिस्टेंस को P two one is to two में तोड़ता है। पी वन के कोऑर्डिनेट, पी वन के कोऑर्डिनेट हो गए हमारे पास ये, ठीक है। ए थ्री के coordinate x three y three किस रेशो में तोड़ता है, वन इज टू टू में। तो क्या करते थे उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो है एक्स वाला पोर्शन और ये जो वाई वाला पोर्शन है, एक्स वाला पोर्शन मीन्स ये दिस इंटू टू और एक्स थ्री इंटू वन। तो जब इसको टू से इंटू करोगे तो x one plus x two आएगा, प्लस एक्स थ्री को वन से इंटू होगी तो एक्स थ्री आएगा, अपॉन में टू प्लस वन मतलब थ्री आएगा। इसी तरीके से इसको टू से इंटू होगी और इस वन की इंटू इससे होगी, तो कितना आएगा ये हमारा y one plus y two plus y three upon three आएगा। अब कहता है कि पी टू ए फोर को यानी इसको, ठीक है, पी टू के coordinate x one plus x two plus x three हैं, वाई वन प्लस में वाई टू प्लस में वाई थ्री है अपॉन में थ्री, और इसके पी ए फोर के coordinate x four y four है, और one is to four ratio में पी थ्री डिवाइड करता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी इंटू फोर से वन इज टू थ्री में डिवाइड करता है, थ्री से करेंगे और वन की इंटू इससे अपॉन में क्या आ जाएगा थ्री प्लस वन, तो x one plus x two plus में एक्स थ्री प्लस में एक्स फोर अपॉन थ्री आएगा, फोर आएगा, किसमें, इसमें, यही आंसर हो जाएगा। किसी समानांतर चतुर्भुज के विकर्ण के एक सिरे बिंदु, ये समांतर समानांतर चतुर्भुज है, के एक विकर्ण, ये रहा विकर्ण, के सिरे के बिंदु ये है।
तीसरा शीर्ष, तीसरा पॉइंट ये है, तो चौथे शीर्ष के निर्देशांक, तो ये अगर ऐसे बनाएंगे तो ये जो पॉइंट होता है दोनों का मिड पॉइंट सेम, मतलब अगर ये पैरेललोग्राम है, ये लाइन और ये लाइन सेम मिड पॉइंट एक जगह ही काटती हैं, और एक जगह काटती है तो ये दोनों इक्वल पार्ट और ये दोनों equal part, that means mid point है ये, क्या है, मिड पॉइंट। तो माइनस सिक्स और टू, इसका जो मिड पॉइंट है वो, इसको अगर एक्स वाई मान लें, इसके मिड पॉइंट के बराबर होगा, ठीक है। तो माइनस सिक्स प्लस टू कितना होता है, माइनस फोर, माइनस फोर का आधा minus two, two minus four minus two, minus two का आधा वन। अब यही जो है इसका मिड पॉइंट होगा, तो x plus five by two equal to minus two, x plus five equal to minus four, तो एक्स इक्वल टू माइनस का नाइन, ठीक है। Y plus two by two equal to one, तो वाई इक्वल टू कितना आएगा, जीरो। तो minus y plus two, y plus two by two equal to one आएगा। एक्स प्लस फाइव तो माइनस नाइन आ रहा है, ठीक है, माइनस नाइन दो ऑप्शन में मिल गया, ठीक है। यहाँ पर ये माइनस टू है, ठीक है, तो ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, माइनस टू है, तो y plus minus two upon two equal to one, तो कितना आएगा, फोर आएगी वाई की वैल्यू, डी ऑप्शन हो जाएगा आंसर। एक मिनट है, कुछ तो गड़बड़ है, ये माइनस टू नहीं है, माइनस टू नहीं है, ये माइनस नाइन आ गया, ठीक है, ये नेगेटिव आना था, ठीक है, नेगेटिव आना था, तो y plus two by two equal to में माइनस वन, तो y इक्वल टू में माइनस का फोर आएगा, तो सी ऑप्शन होगा answer. A B X one Y one X two Y two are the vertices of a triangle such that the x coordinate are in geometric progression, y coordinate also in geometric progression. तो कॉमन रेशो एस बताना है। एक ट्रायंगल है, ठीक है, उसके ये तीनों कोऑर्डिनेट्स हैं और उसका जो A one X one X two ये हुआ, ये जीपी में, अगर ये जीपी में है तो हम कह सकते हैं X one upon A equal to X two upon X one, और ये उसका कॉमन रेशो आर के बराबर होगा।
इसी तरीके से जो बी है वाई वन है और वाई टू है, ये भी किसमें है, जीपी में। अगर जीपी में है तो Y one upon B equal to Y two upon Y one, ये किसके बराबर होगा, कॉमन रेशो एस के बराबर होगा, एस दिया है तो ये दोनों कॉमन रेशो के बराबर है। अब इसको अगर हम देखते हैं तो एक्स वन की वैल्यू ए इंटू आर आ जाती है, एक्स टू की value X one into R आ जाती है। इसी तरीके से इसको अगर हम देखते हैं तो वाई वन की वैल्यू बी इंटू एस आती है और वाई टू की value Y one into S आ जाती है हमारे पास। ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम वाई वन की वैल्यू रख दें तो वाई टू की value B into S square हो जाएगी। इसी तरीके से इसमें भी अगर एक्स वन की जगह ये रख देंगे तो एक्स टू की वैल्यू हो जाएगी ए इंटू आर स्क्वायर। ठीक है, अब हमारे पास एक्स टू की वैल्यू ए आर स्क्वायर है, वाई टू की वैल्यू बी एस स्क्वायर है। हमें निकालना है ट्रायंगल का एरिया। ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, वन बाय टू, चाहे तो उस तरीके से निकालो जैसे पहले निकाला था, या फिर डिटर्मिनेंट की सॉल्व कर, डिटर्मिनेंट के सॉल्व करके निकालो तो उससे इजी पड़ेगा। क्या होगा, पहला पॉइंट ए बी वन, तीसरा कॉलम वन वन वन, पहला पॉइंट ए बी, दूसरे पॉइंट में X one Y one, X one की वैल्यू ढूंढ करके बताओ ए आर है, वाई वन की वैल्यू बी एस है, एक्स टू की value A R square, Y two की वैल्यू बी एस स्क्वायर। अब ये वन बाय टू बाहर रहेगा तो वन बाय टू जिस जिस ऑप्शन में है वही आंसर होंगे, ए या बी में से कोई एक आंसर होगा, बाकी कोई नहीं होगा। ठीक है, अब यहाँ से कॉलम में से ए कॉमन आ सकता है, ए आ गया, यहाँ से बी कॉमन आ सकता है तो बी भी आ गया, ए बी ए बी भी हो गया। ठीक है, तो वन बाय टू आ गया, ए बी आ गया बाहर, one R R square, one S S square, one one one. ठीक है, तो one by two A B, ठीक, इसमें से इसे माइनस करो और यहाँ लिखो, ऐसे करेंगे। ठीक, इस वाले पोर्शन का काम खत्म। One by two A B, ठीक है, या तो इसे डिटर्म वैसे ही सॉल्व कर लो, डिटर्मिनेंट ही लगा देते हैं। इसमें से इसको माइनस करके यही लिखना है। ठीक है, तो फर्स्ट कॉलम को नहीं छेड़ना है, सेकंड कॉलम में से माइनस किया, one minus one zero, R S minus R, S mine S square minus R square. अब इस वन में से इसको माइनस कर दो, one minus one zero, one minus S, फिर वन माइनस एस स्क्वायर, इसमें से इसको माइनस किया पूरे कॉलम को। ठीक है।
ठीक है, तो क्या आएगा, अब इसको जरा एक्सपेंड कर दो डिटर्मिनेंट को, तो ये आएगा one S minus R one minus S square minus one minus S into S square minus में R square, S minus R one minus S one plus S minus one minus S S minus R S plus R. ठीक है, तो यहाँ से क्या आया, one by two A B तो मिल ही गया था, वन माइनस एस और एस माइनस आर बाहर आ गया, तो one minus S S minus R बाहर आया, अंदर बचा है वन प्लस एस, ये माइनस और S plus R S minus R, ये कैंसिल हो गया। तो क्या बचा, one minus S, one minus S इसमें नहीं है, एस माइनस वन है तो एस माइनस वन कर दिया इसको, एस माइनस आर है, एस माइनस आर है, ठीक है, और ये वन माइनस आर है तो इसे आर माइनस वन लिखो, इसका माइनस और इसका माइनस जो था वो माइनस माइनस प्लस हो गए, तो कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है, A option, B option match हो रहा है यहाँ पर, यहाँ देखा जाएगा तो बी ऑप्शन मैच हो रहा है, तो बी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। फिर से यहाँ पर वही काम करना है कि इसको कंपेयर करेंगे X square plus two H X Y plus B Y square plus two G X plus two F Y plus C equal to zero से हम कंपेयर करेंगे। तो ए की वैल्यू फाइव है, एच की वैल्यू माइनस थ्री है, बी की वैल्यू फाइव है, जी की वैल्यू थर्टीन आएगी, एफ की वैल्यू माइनस इलेवन, सी की वैल्यू ट्वेंटी नाइन। अब वही सब चीज़ें चेक करनी है तो क्या होगा, A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square is equals to, check कर लेना, अगर जीरो आया तो pair of straight line, circle ये हो सकता है। सर्कल क्यों हो सकता है, क्योंकि इसका और इसका कोफिशिएंट सेम है, लेकिन x इंटू वाई नहीं होना चाहिए सर्कल के लिए, तो सर्कल नहीं हो सकता है। ठीक है, इसको चेक कर लेना, ये इक्वल टू जीरो आएगा तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन वो है ही नहीं, तो सर्कल तो होगा नहीं। ये तीन चीजें बची, तीन चीजों के लिए क्या है भाई, H square minus A B निकालना, H square minus A B ये अगर नॉन जीरो आया, पक्का नॉन जीरो आएगा, जीरो तो आएगा नहीं अब क्योंकि सर्कल तो है नहीं, तो ये चीज़ हमारी पक्का नॉन जीरो आएगी, इतना तो कंफर्म हो गया, तो हम इसे निकाल के देखेंगे ही नहीं ना भाई, सर्कल हमारा है नहीं, हमने देखने से इसको देखकर ही पता चल गया सर्कल नहीं होगा। अब सर्कल नहीं होगा तो हमारे पास तीन ऑप्शन क्या बचे, ये तीनों, इन तीनों में ही ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है नॉन जीरो आती है, तो हम निकाल के देखें ही क्यों, फिर नहीं देखना हमें निकाल के। अब H square minus A B zero आया तो पैराबोला, पैराबोला के लिए H square equal to A B, H square minus A B zero आएगा। अति परवलय के लिए H square greater than A B आएगा, इलिप्स के लिए H square less than A B आएगा। ये काम आप लोगों ने करना है, ठीक है, ये काम आप लोगों ने करना है खुद से। If the sum of the slope of the lines, ये दो लाइंस हैं पता है, तो एक की स्लोप एम वन है, दूसरे की स्लोप एम टू है, दोनों का जो सम है, दोनों का जो सम है is four times, is four times their product, their product मतलब दोनों की मल्टीप्लिकेशन का ये है, ये इसने हमें यहाँ पे बोला है।
ठीक है, then the value of lambda, lambda की वैल्यू हमें बताना है। हमें पता है M one plus M two की जो वैल्यू होती है वो minus two H upon B होती है, और M one into M two की जो वैल्यू होती है वो two H upon M one into M two की वैल्यू क्या होती है, ए अपॉन बी होती है। ठीक है, ए अपॉन बी होती है। तो इसको x square minus two lambda x y plus minus seven y square को जरा कंपेयर कर लेते हैं, a x square plus two h x y plus b y square. Compare करने पर हमें ए की वैल्यू वन मिलती है, माइनस टू एच की वैल्यू कितनी मिलेगी कंपेयर करके बताओ, माइनस लैम्डा, बी की value minus seven, four A की वैल्यू वन, बी की वैल्यू माइनस सेवन। कंपेयर करेंगे, इससे कैंसिल हुआ, टू से टू गया तो लैम्डा इक्वल्स टू हमारे पास टू आ जाता है पॉजिटिव। तो कितना आएगा इसका वैल्यू हमारे पास टू आएगा। इसका आंसर शायद इसमें गलत होगा, आंसर इसका बी आएगा। If the area of the triangle having vertices, अगर किसी भी ट्राइंगल में तीन पॉइंट्स होते हैं x one y one, x two y two, x three y three, तो उसके जो एरिया होता है वो हमारा one by two x one plus x two plus में x three, y two minus y three, y three minus y one, y one minus y two, ये होता है। ठीक है, तो वन बाय टू, अब ये एक्स वन वाई वन हो गया, ये एक्स टू वाई टू हो गया, एक्स थ्री वाई थ्री, और एरिया दिया है अट्ठारह, एरिया दिया है अट्ठारह। ठीक है, तो ये अट्ठारह क्या इसको छत्तीस कर दें, वन बाय टू इधर से हटाया तो छत्तीस हो गया। एक्स वन की वैल्यू टू, ठीक है, एक्स टू की वैल्यू फाइव, एक्स थ्री की वैल्यू एक्स, भाई two seven five one x three, ये x one y, x one x two x three है ये तीनों। ठीक है, अब this minus this minus two, this minus this minus four, this minus this six equal to छत्तीस, माइनस फोर माइनस ट्वेंटी प्लस में सिक्स एक्स इक्वल टू छत्तीस, छत्तीस प्लस चौबीस कितना हुआ साठ, साठ को छः एक्स से डिवाइड करोगे एक्स कितना आएगा दस, तो आंसर कितना होगा इसका दस। Coordinate of the point which divide this line segment and line segment जो होता है इन दोनों से जोड़ा जाता है। ठीक है, internally in the ratio of two three, two three के रेशो में, तो ये जो एक्स वाई है वो हमको बताना है। सिंपल है, एक्स इक्वल टू क्या होगा टू इंटू माइनस सेवन यानी माइनस फोर्टीन, थ्री इंटू एट यानी ट्वेंटी फोर, ऐड करेंगे अपॉन में टू प्लस थ्री फाइव, कितना आएगा टेन बाय फाइव यानी टू। इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन आंसर होगा। वाई के लिए two into four, three into nine upon ये कितना हो जाएगा थर्टी फाइव आएगा ना, thirty five, thirty five by five seven, तो पॉजिटिव सेवन यानी बी ऑप्शन आंसर होगा।
ये सब चीजें आप लोगों को पता होंगी, ठीक है। एक सेकेंड रुको जरा। 26 क्वेश्चंस हम लोगों ने कर लिए हैं और इन क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट के साथ आप लोगों के साथ शेयर किया जा रहा है, तो ये क्वेश्चन अच्छे से समझो। और अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लोगों से सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, मुझे कुछ नहीं मिलेगा कहीं से भी, ठीक है, मुझे सिर्फ आपका सपोर्ट चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। तो अगर आप शेयर कर दोगे वीडियो को तो काफी लोगों का हेल्प हो जाएगा, ठीक है, बहुत सारे लोगों का हेल्प होगा अगर आप लोग इन वीडियोस को शेयर करते हो तो। लाइक करते हो, सब्सक्राइब करते हो चैनल को, सब्सक्राइब करोगे तो सिर्फ अपने लिए करोगे, सो that जैसे वीडियो अपलोड होगी आप लोगों को पता चलेगा। लाइक कर दोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ भाई इतने लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आई है, ठीक है। और अगर आप कमेंट करके बताते हो तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ यार किसी ने तो पॉजिटिव कमेंट किया है, तो मैं फिर और वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट होती हूँ। तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड है, आप लोग मेरा कितना चाहते हो कि मैं कितना काम करूँ यूट्यूब पर। आप लोगों के कमेंट के, लाइक के और सब्सक्राइब ही नहीं सबके ऊपर है, ठीक है। जितना भी मुझे इन्फॉर्मेशन पता होता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि nvs में क्या है, kvs में क्या है, और आने वाले टाइम में भी आप लोगों के साथ, अ, वीडियोस जो होंगी इसी तरीके से बना करके शेयर करूँगी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट वगैरह तो इस व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Two angles of an isosceles triangle are always, ये अगर एक ट्रायंगल है तो इसके दो आइसोसेलेस, आइसोसेलेस है ये, मतलब ये और ये साइड बराबर है, ठीक है। अगर ये और ये साइड बराबर हैं तो इसके सामने वाला और इसके सामने वाला, ये और ये जो एंगल होगा वो हमेशा इक्वल होंगे, कहीं पर भी दोनों 45 होंगे ऐसा हम तब तक नहीं बोल सकते जब तक ये ना कहा गया हो कि ट्रायंगल राइट एंगल्ड है, ठीक है। Area of equilateral triangle whose side is 5 centimetre, side अगर 5 सेंटीमीटर है, इक्विलेटरल ट्रायंगल जो होता है उसका area under root three by four into A square equal to इतना होता है। तो इसने एरिया तो पूछा है root three by four, A का मतलब 5 है, 5 का मतलब 25, 25 का आधा करोगे तो बारह पॉइंट पाँच जीरो और इसका और आधा करोगे तो six point two five answer होगा ए ऑप्शन। होलो स्फीयर, एक होलो स्फीयर है in which the circus motor, hollow sphere है in which the circus motorcyclist performs his stunt. तो उसके अंदर जो सर, वो मौत का कुआँ बोलते थे शायद उसको, तो वो जो गाड़ी अपनी घुमाता रहता है उसके अंदर वही काम है। तो उसके अंदर जब वो अपनी गाड़ी घुमा रहा है तो डायामीटर वो अपना स्टंट परफॉर्म कर रहा है और उस सर्कल का जो, उस होलो स्फेयर का जो डायमीटर है वो सेवन है। तो डायमीटर अगर सेवन है तो रेडियस सेवन बाय टू होगी और वो जो होलो स्फेयर है वो ऐसा जैसे प्लास्टिक की बॉल, ठीक है, उस तरीके से है उसका शेप। तो एरिया अवेलेबल, अब वो मोटरसाइकिलिस्ट जो है राइडिंग कर सकता है, कहाँ पे कर सकता है, पूरे पूरे होलो स्फेयर में कहीं पर भी कर सकता है। तो जो एरिया होता है होलो स्फेयर का वो कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई आर की वैल्यू सेवन बाय टू का स्क्वायर, तो ये तो गया फोर, फोर्टी नाइन पाई आ जाएगा आंसर, मतलब सी ऑप्शन कितना होगा, सी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। If altitude of triangle are in AP, एक ट्राइंगल है, इसमें तीन एल्टीट्यूड होंगी, एक तो ये होगी एच वन, यहाँ से या, सामने वाली साइड पर डाला गया परपेंडिकुलर ये एच टू हो जाएगी, यहाँ से सामने वाली साइड पर डाला गया परपेंडिकुलर ये एच थ्री, और तीनों जाती एक ही पॉइंट से। तो जो एल्टीट्यूड्स हैं एच वन है, एच टू है, एच थ्री है, ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में होने का मतलब है बीच वाले का डबल करेंगे तो साइड वाली की सम के बराबर आएगा। तो साइड्स ऑफ ट्राइंगल किसमें होंगी, साइड्स ऑफ ट्राइंगल किसमें होंगी, ये हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है। तो इस कैपिटल ए के सामने स्मॉल ए, ये साइड की लंबाई, अगर ये साइड की लंबाई स्मॉल ए है और ये हाइट है, कॉरस्पॉन्डिंग हाइट एच वन ये है, ये है, तो एरिया क्या हो जाएगा one by two H one into A. यही किसके बराबर होगा, बी पॉइंट के सामने जो साइड है वो बी है, ये बी है और कॉरस्पॉन्डिंग हाइट एच टू, तो एरिया क्या होगा one by two H two B. इसी तरीके से ये हो जाएगा एच थ्री, तो one by two H three into C, C के सामने small C side, one by two, one by two, one by two तो कैंसिल हो गया, क्या आया H one A equal to H two B equal to H three C, ये आया है। अगर मैं इसको के मान लूँ, अगर मैं इसको के मान लेती हूँ तो यहाँ से H one A is equals to K आएगा, H two B equal to K आएगा, H three C equal to K आएगा, ठीक है। तो टू एच टू की value K by B, H one की value K by A, H three की value K by C, K K K cancel हो जाएगा कॉमन लेकर के। ये कंडीशन जो है ये कैसी कंडीशन है, ट्राइंगल की जो साइड है वो ए बी सी है, ट्राइंगल की जो साइड है वो ए फिर सी फिर ट्राइंगल की जो साइड है वो ए बी सी है। इन साइड्स का अगर रेसिप्रोकल कर दिया जाए और फिर बीच वाले का डबल इन दोनों के सम के बराबर हो तो ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन में होती है। अगर इसका डबल इन दोनों के सम के बराबर तो ए बी में, लेकिन इनका रेसिप्रोकल करने के बाद जो बनता है one by one by B one by C, इनका रेसिप्रोकल करने के बाद अगर।
इन, इनका sorry one by A one by B one by C, A B C का रेसिप्रोकल करने के बाद one by A one by B one by C अगर बनता है और वो इस कंडीशन को फुलफिल करता है तो ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन में होती है, तो आंसर हमारा हो जाएगा C option. The value of x for which the points are collinear. अगर कभी भी तीन पॉइंट्स कोलिनियर होते हैं तो उनसे बनने वाले ट्रायंगल का एरिया जीरो होता है, क्योंकि उनसे कोई ट्रायंगल बनेगा ही नहीं। कोलिनियर मतलब एक ही लाइन में होंगे। तो ऐसे केस में x minus one first point, second point and third point और फिर वन वन वन, तीनों से बनने वाला ट्रायंगल का एरिया जीरो होता है और ये हमारा ट्रायंगल का एरिया होता है। एक और फॉर्मूला बताया x one x two x three, ठीक है, वो भी देखना, इसे भी कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको सॉल्व करनी, इस वन बाय टू का तो कोई मतलब है नहीं क्योंकि ये तो जीरो ही है उधर जा करके, है ना, या फिर कह सकते हो कि this is not equal to zero. अब इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करते हैं, x one minus five minus four plus one plus one करते हैं तो two minus four minus two plus में one, ten minus four, ten minus four मतलब सिक्स इक्वल टू जीरो, तो minus four x plus four equal to zero, तो x is minus four equal to minus four, x is equals to one, तो आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन यानी वन। ये वाला क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है। इसने कहा है the point four one undergoes the following two successive transformation. पहले तो क्या होना है कि y इक्वल टू एक्स ये लाइन होती है। सबसे पहले हमने क्या करना है कि फोर वन पॉइंट जो है, जो हमारा फोर वन पॉइंट है उसको रिफ्लेक्ट करना है। वन टू थ्री फोर वन, तो फोर वन पॉइंट यहाँ होगा। ये रिफ्लेक्ट होने के बाद y इक्वल टू एक्स के लिए अगर इसे रिफ्लेक्शन देंगे हम तो ये फोर वन का वन फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वन फोर टू थ्री फोर, तो एक्स एक्सिस पर वन, वाई एक्सिस पर फोर, तो ये फोर, फोर वन का y इक्वल टू एक्स के अबाउट रिफ्लेक्शन अगर हम निकालते हैं तो एक्स का वाई, वाई का एक्स बन गया, वन फोर हो गया। अब ट्रांसलेशन में क्या होता है, स्टेप्स आगे चलने होते हैं। ट्रांसलेशन में स्टेप्स आगे चलने, धनात्मक एक्स अक्ष के पास दो इकाई दूरी से होते हुए स्थानांतरण, मतलब धनात्मक एक्स यानी positive direction of x axis इधर चलना है इस पॉइंट को, और कितना डिस्टेंस, सिर्फ टू यूनिट, कितना डिस्टेंस, टू यूनिट चलना है। अगर इसको सिर्फ टू यूनिट चलना है तो एक यूनिट तो ये हुई, दूसरी यूनिट ये हुई, मतलब यहाँ पे थ्री था तो ये यहाँ पहुँच जाएगा। तो क्या हुआ, इस वन में कितना ऐड हो गया, अब टू यूनिट्स ऐड हो गए, तो एक्स की वैल्यू थ्री हो गई और फोर का फोर ही रहेगा, तो ये हो जाएगा थ्री फोर आंसर, मतलब बी ऑप्शन। बस फाइनल कोऑर्डिनेट उसका ये हो गया। Point is equidistance from the line.
अगर कोई पॉइंट इससे, इससे और इससे तीनों से सेम डिस्टेंस रखता है, तीनों से सेम डिस्टेंस रखता है, तो उसको हम कैसे निकालेंगे ये बताना है इसमें, वो पॉइंट कैसा होगा। तो आप इसे ऑप्शन से करो, ऑप्शन में सबसे आसान दिख रहा है जीरो जीरो। अगर हम जीरो जीरो रखते हैं तो four x plus three y plus ten equal to zero, ये जो लाइन का इक्वेशन है हमें बतानी है जीरो जीरो से इसकी डिस्टेंस। अगर हम जीरो जीरो से इसकी डिस्टेंस निकालना चाहते हैं तो क्या करेंगे, x की जगह जीरो, y की जगह जीरो, प्लस टेन अपॉन में अंडर रूट x का कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस y का कोफिशिएंट का स्क्वायर, टेन बाई फाइव आएगा, दैट मीन्स टू आया। इसी तरीके से इसको भी ऐसे ही करो, x की जगह जीरो, y की जगह zero plus twenty six upon x का कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस y का कोफिशिएंट का स्क्वायर, ये, ये भी छब्बीस बाई तेरह दो ही आएगा। और अगर इसको सॉल्व करोगे seven x plus twenty four y वाले को, तो zero plus zero minus fifty by under root seven square plus twenty four square fifty by distance तो पॉजिटिव होती है तो ये ट्वेंटी फाइव आएगा, तो ये भी टू ही आएगा। तो हमें पता है कि ओरिजिन से मैंने इन तीनों लाइंस का अलग-अलग करके डिस्टेंस निकाल लिया, सेम आ गया, सेम आ गया। इसका मतलब ओरिजिन ही एक ऐसा पॉइंट है जो इन तीनों से सेम डिस्टेंस रखता है। Inclination of this with the positive direction of X axis. Inclination का मतलब है कि अगर ये हमारा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, ठीक है, ये हमने एक लाइन बनाई, तो ये लाइन एक्स एक्सिस के साथ जितना एंगल बना रही है वो हमारा इंक्लाइनेशन है। तो इंक्लाइनेशन निकालना है positive direction of X axis, तो ये positive direction of X axis ही तो है इधर, ठीक है। तो जो हमें लाइन दी है पहले हम उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, क्या आएगा one minus y dash equal to zero, तो वाई डैश कितना आएगा, वन आएगा। वाई डैश का मतलब है स्लोप, यानी टेन थीटा हमारा वन आएगा, तो हम कह सकते हैं थीटा फोर्टी फाइव होना चाहिए, तो ये थीटा ही तो हमारा आंसर होगा। थीटा कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव। इस क्वेश्चन को हम देखेंगे तो वीडियो के एंड में देखेंगे, अदरवाइज इस क्वेश्चन को अभी मैं स्किप करती हूँ क्योंकि थोड़ा सा क्वेश्चन लेंदी पड़ेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा लेंदी पड़ेगा बिकॉज ये प्रूफ वाला है, इस वजह से इसे अभी स्किप करते हैं, पहले नेक्स्ट वाले देखेंगे। If one of the lines of the pair, इसमें जो दो लाइंस हैं, इसमें जो दो लाइंस हैं बाइसेक्ट करती है angle between the positive direction of x axis, मतलब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बनी हुई है, ठीक है, ठीक है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना हुआ है, तो इन दोनों लाइन में से एक जो लाइन है ऐसे आएगी, और ये जो पूरा एंगल नब्बे का था उसको टू इक्वल पार्ट में तोड़ के चली जाएगी, मतलब ये भी पैंतीस हो गया, पैंतालीस हो गया और ये भी पैंतालीस हो गया। तो ए बी एच के ऊपर ऐसी क्या कंडीशन होगी, ठीक है, ये बोल रहे हैं ए बी एच के ऊपर ऐसी क्या कंडीशन होगी। हमें पता है ये जो है दो लाइंस का मल्टीप्लाई करके ये बना हुआ है, तो हमने मान लिया क्योंकि जो ये line, one of the lines of the pair bisect the angle between positive direction of x axis, positive direction of axis, दोनों एक्सिस मतलब, ठीक है। तो हमें पता है कि ये जो लाइन है ये ओरिजिन से पास होगी, पक्का ओरिजिन से पास होगी। ओरिजिन से पास होने वाली जो भी लाइन होती है उसकी इक्वेशन ये हो जाती है y equal to M one और y equal to M two x, y equal to M one x और y equal to M two x, दोनों को हमने ऐसे लिख लिया, ठीक है, एम वन एक्स और एम टू एक्स। अब अगर हम दोनों की मल्टी, अब हमें पता है कि ये एंगल क्या है, इंक्लाइनेशन थीटा है, तो इस लाइन का स्लोप निकालूं तो m equal to tan theta, that means tan forty five, that means m हमारा हो जाएगा वन। तो एक लाइन का स्लोप हमें मिल गया वन, तो y minus m one x equal to zero जो है, एम वन की वैल्यू हमें वन मिल गई है, तो y इक्वल टू एक्स हमारी एक लाइन बन गई है, ठीक है, ठीक है, एक लाइन हमारी ये बन जाएगी। बाकी ये जो चीज़ है ये दो लाइन का मल्टीप्लिकेशन से बना है और वो दोनों लाइन ये है, ठीक है, तो इन दोनों को जरा इंटू करके सॉल्व करते हैं। ये कितना आएगा, वाई स्क्वायर वाई इंटू ये minus m two x y, इसके इंटू इससे minus m one x y plus m one m two x square equal to में ज़ीरो। तो अगर हम कंपेयर करें y two minus x y common m one plus m two plus m one m two x square, compare अगर हम कर लें इन दोनों को, तो ए इक्वल टू तो एम वन एम टू आएगा, बी इक्वल टू वन आएगा और two h is equals to minus m one plus m two आएगा, ठीक है। अगर हम कंपेयर करते हैं तो ये हमें यहाँ से मिल जाता है, ठीक। और हमें ऑलरेडी पता होता है क्या कि m one plus m two की जो वैल्यू होती है वो minus two h by b होती है और m one into m two की जो वैल्यू होती है ए बाई बी होती है, ठीक है। अभी की वैल्यू यहाँ वन है तो इस वजह से हमारे पास ये इक्वेशन आई है। तो हमें बस वही कंडीशन ही दिखानी है फुलफिल करके।
M one plus M two क्या रहेगा इसमें? हम्म एम वन की वैल्यू तो हमें पता है ना वन है। एक स्लोप तो हमारी वन आ गई थी, जब हम y इक्वल टू एक्स निकाल रहे थे तो एक स्लोप हमारी वन आई है तो हम इसमें रख सकते हैं तो एम टू की वैल्यू ए हो जाएगी और two h is equals to minus one plus m two हो जाएगा ये, ठीक है। एम टू की वैल्यू ए तो two h is equals to minus one plus m two की वैल्यू ए आई है और ये जो वन है ये बी ही तो है, तो इसको बी लिख दो वन को वापस, तो a plus b equal to minus two h, यानी ये आंसर है। तीन रेखाएँ अगर कंकरेंट, कंकरेंट का मतलब है एक ही पॉइंट से तीनों लाइन जा रही हैं, ठीक है। कंकरेंट मीन्स तीनों एक ही लाइन से, एक ही पॉइंट से पास हो रही है, तो तीनों का इंटरसेक्शन पॉइंट क्या होगा, सेम होगा। तो पहली इक्वेशन हमें ये दिया है, दूसरी इक्वेशन हमें ये दिया है, इन दोनों को अगर हम सॉल्व करें तो two x equal to six आएगा, एक्स की वैल्यू थ्री आ जाएगी। एक्स की वैल्यू थ्री है तो वाई की वैल्यू हमारी यहाँ से माइनस टू आ जाएगी। ये तीसरी को भी सेटिस्फाई करेगा क्योंकि तीनों एक ही पॉइंट से पास है, तो एक्स की value three plus three y की value minus two equal to में k, six minus six equal to k, k की वैल्यू कितनी आ जाती है जीरो, तो सी इसका आंसर सी ऑप्शन होगा, मतलब जीरो। एक लाइन है L passes through the point one one से पास होती है, टू जीरो से पास होती है, तो अगर कोई लाइन वन वन और टू जीरो से पास होती है तो उस लाइन से बनने वाली जो, तो उस लाइन इन दोनों पॉइंट से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन हो जाएगी y minus zero is equals to m x minus two, ठीक है, y minus zero x minus two, m मतलब स्लोप निकालनी है zero minus one upon two minus one, तो कितना आएगा y equal to minus x plus two, यानी x plus y equal to two. तो हमारे पास इन दोनों पॉइंट से जाने वाली जो भी लाइन है उसका इक्वेशन आ गया x plus y equal to two, x plus y equal to two. Another line M which is perpendicular to L, तो x plus y equal to two ऐसे जा रही है, टू जीरो से जाएगी, जीरो टू से जाएगी। दूसरी एक लाइन एम है जो परपेंड, ये एल है, दूसरी एक जो दूसरी एक लाइन है जो कि परपेंडिकुलर है इसके, अब इसके परपेंडिकुलर कोई लाइन ऐसे जा रही है, पता नहीं ओरिजिन से जाएगी या नहीं जाएगी, passes through the point one by two, तो इसके परपेंडिकुलर जो भी लाइन जा रही है वो यहाँ से पास हो रही है, वन बाय टू जीरो से पास हो रही है एम लाइन। तो area of the triangle formed by the line, कौन कौन सी line, L M Y axis, इससे बना हुआ एरिया बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें पता है कि ये जो पॉइंट है वो हम निकाल लेते हैं ज़रा, या फिर हाँ ये वाला पॉइंट नहीं पता ना हमें, फिर हाइट भी नहीं पता है, ठीक है। एक पॉइंट तो जीरो टू पता है, एल हमारी ये है, एम की इक्वेशन एम की इक्वेशन, एम जो लाइन है हमारी, देखो स्लोप कितनी आई थी, इन दोनों पॉइंट से जाने वाला लाइन का स्लोप कितना था, zero minus one upon two minus one, कितना आया था, माइनस वन स्लोप आया था। तो इसकी जो स्लोप थी वो माइनस वन थी एल की, तो एम की स्लोप जो हो जाएगी minus one upon minus one यानी कि वन हो जाएगी इसकी स्लोप। कितनी होगी इसकी स्लोप, वन। वन स्लोप है, इस पॉइंट से पास हो रहा है, तो लाइन का इक्वेशन क्या होगा, y minus zero is equals to m x minus one by two. तो ये आएगा y equal to x minus one by two या फिर y minus x equal to minus one by two, ये आ जाएगा। तो ये y minus x is equals to one by two, ये कैंसिल, तो two y equal to five by two, तो y equal to five by four, y की वैल्यू फाइव बाई फोर है तो x की वैल्यू कितनी आएगी, x plus five by four equal to two, x equal to eight minus four five by four यानी थ्री बाई फोर। एक्स की वैल्यू इतनी है, y की वैल्यू इतनी है, ठीक है। यानी ये हमें पता चल गया थ्री बाई फोर और फाइव बाई फोर पॉइंट है ये, ठीक है। अब ये वाला पॉइंट यहाँ पर क्या है, y की वैल्यू, x की वैल्यू जीरो है, यहाँ पर कौन सी लाइन है, m, m लाइन जो है उसमें y की वैल्यू जीरो, m में y की वैल्यू जीरो रखोगे तो x की वैल्यू वन बाई टू मिलेगी। सॉरी यहाँ पर x की वैल्यू यहाँ पर x जीरो होगा, x अगर जीरो है तो y की वैल्यू माइनस वन बाई टू मिलेगी, तो y की वैल्यू माइनस वन बाई टू। अब यहाँ से देख लो, दो तो डिस्टेंस ये है और आधी ये है, आधी यहाँ से यहाँ तक कितना हुआ, दो और आधा फाइव बाई फोर, दो और आधा हो जाता है आपका फाइव बाई टू, ठीक है। और अब ये डिस्टेंस पता हो अगर, ठीक है, ये डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं कि क्या है ये, ये वाला पॉइंट क्या होगा, जीरो एक्स की वैल्यू है, y की वैल्यू फाइव बाई फोर, तो ये जो डिस्टेंस है ये फाइव बाई फोर होगी इंटू वन बाई टू, पच्चीस बाई सोलह आंसर आएगा इसका। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का आंसर पच्चीस बाई सोलह। एक कण दो सरल आवर्त गति कर रहा है लंबवत दिशा में, दोनों गतियों में कण का आवर्त काल समान है, कला और आयाम अलग अलग है, तो कण का पथ क्या होता है। किसी भी कण की जो सरल आवर्त गति होती है यानी सिंपल हार्मोनिक मोशन है, वो कुछ इस तरीके से शो होता है, x equals to A cos omega T, ठीक है। अब इसने कहा है कि लंबवत दिशा में दो, एक कण दो सरल आवर्त गति कर रहा है और दोनों गति जो कर रहा है वो लंबवत दिशा में कर रहा है, मतलब दूसरे वाली जो गति है उसमें आयाम क्या है, अलग अलग, एम्पलीट्यूड अलग अलग है, तो ये ए और बी एम्पलीट्यूड होते हैं अलग अलग हो गए, कॉस, ठीक है, कला भी क्या है अलग अलग है, ठीक है, तो उनका एंगल क्या है नाइन्टी का, दोनों क्या है लंबवत है, एक अगर ओमेगा टी में है तो दूसरा क्या है यहाँ पर, लंबवत दिशा में है, दोनों दोनों अगर लंबवत दिशा में है भाई, सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए इक्वेशन ये है, अगर दोनों लंबवत दिशा में है तो दोनों का क्या हो जाएगा, जो उनका एंगल होता है, एक अगर ओमेगा टी तो दूसरा omega t plus pi by two का, उसका बेसिक पता होना चाहिए अच्छे से तब। तो B cos ninety plus theta कितना होता है, माइनस साइन थीटा, ये आ गया, ठीक है। अब इन दोनों इक्वेशंस को x upon A equal to cos omega t, y upon minus b equal to sine omega t, square करके ऐड करेंगे तो x square upon A square plus y square upon B square equal to one बन जाएगा। तो ये हमारा होता है इलिप्स, यानी कि सी ऑप्शन आंसर होगा। ये दोनों लाइन के बीच का एंगल बताना है, तो पहले इसको डिफ्रेंशिएट करो, two y dash minus four equal to zero, तो y dash equals to two आएगा। इसको डिफ्रेंशिएट करो, y dash plus three equal to zero, यानी y dash equal to minus three. अब हमें निकालना है दोनों के बीच का एंगल, दोनों के बीच का जो एंगल है मान लिया वो थीटा है, तो फॉर्मूला क्या होता है, M one minus M two upon one plus M one M two. M one की वैल्यू कितनी है टू और एम टू की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, तो माइनस थ्री अपॉन में वन प्लस दोनों की इंटू, इसकी और इसकी इंटू, तो कितना आएगा माइनस सिक्स, तो नीचे क्या आएगा माइनस फाइव, ऊपर क्या है प्लस फाइव, तो कितना आएगा माइनस वन, मोड करोगे तो वन, तो tan theta equal to one है तो कितना आएगा theta is equals to forty five. Angle between the pair of straight line, अगर ये हमें दे रखा है पेयर, तो पहले से कंपेयर करो A x square plus B y square plus two H x y, अगर ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन होता है तो जो एंगल का इक्वेशन होता है वो होता है tan theta is equals to two under root h square minus a b upon a plus b, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। कंपेयर करोगे तो ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट फोर है, टू एच की वैल्यू माइनस सेवन है, रख दो इसमें टू अंडर रूट एच की value seven forty nine by four आएगा, माइनस ए बी की value four upon a plus b five है, चार चौक सोलह, उनचास माइनस सोलह करोगे, ये फोर भी रूट हटाओगे तो ये टू बन जाएगा, टू से टू कैंसिल, उनचास माइनस सोलह आएगा आपका तैंतीस, तो रूट तैंतीस बटे पाँच, ये टेन थीटा की वैल्यू आएगी। टेन थीटा अगर रूट तैंतीस बटे पाँच है, आंसर ये होगा सी ऑप्शन। सेम क्वेश्चन इसमें क्या है, देखो वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट अगर कभी भी ऐड करके।
ठीक है, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऐड करके कभी भी अगर जीरो आता है तो वहाँ पर जो लाइंस होती हैं वो परपेंडिकुलर होती हैं, वहाँ पर जो लाइंस होती हैं वो परपेंडिकुलर होती है। लैपटॉप में चार्जर रहा नहीं है, लैपटॉप चार्ज रहा नहीं है और लाइट जा चुकी है। ठीक है, अगर ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है तो लैम्डा की वैल्यू बतानी है, तो वही चीज़ आपको यहाँ पर सेम अप्लाई करनी पड़ेगी। क्या A B C minus plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square. ठीक है, ये वैल्यू आपको निकालनी, ये जीरो के इक्वल रखना पड़ेगा क्योंकि पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में जीरो होता है। तो अगर हम इसको कंपेयर करें, A X square plus two H X Y plus B Y square plus two G X plus two F Y plus C equal to zero से अगर हम इसको कंपेयर करते हैं तो ए की वैल्यू वन आती है, बी की value Y square coefficient lambda है, एच की value minus three by two आती है, जी की वैल्यू थ्री बाई टू आएगी, एफ की value minus five by two आएगी, सी की वैल्यू टू आएगी। ये इसमें रख देंगे ए बी और C two lambda plus two F G H. ठीक है, ये तीनों का इंटू कितना आएगा, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस बाई चार और पॉजिटिव आएगा, माइनस ए का वैल्यू वन है, एफ का वैल्यू पच्चीस बाई चार आएगा, बी का वैल्यू लैम्डा है, जी का वैल्यू नाइन बाई फोर आएगा, माइनस सी का वैल्यू टू है, एच का वैल्यू नाइन बाई फोर आएगा। ये चीज़ ज़ीरो। इसको सॉल्व करके लैम्डा की वैल्यू निकालनी है। ये काम आप लोग खुद करोगे और ऑप्शन बत-, आंसर बताओगे क्या आया है। ठीक है, इतना इतना आप लोग सॉल्व कर सकते हो, तो वही चीज़ मैं छोड़ रही हूँ, बस बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, अगर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है तो के की किस वैल्यू के लिए ये जो इक्वेशन होगा वो क्या होगा, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है। ये जो इक्वेशन है अगर वो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है तो हमें के का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो इसको सिंपल उसी से कंपेयर करो। देखो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए होता है, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट बी वो के दिया है यहाँ पर, और टू एच जो होता है वो एक्स वाई का कोफिशिएंट होता है, एक्स का कोफिशिएंट वाई का कोफिशिएंट और सी हमारा यहाँ नाइन है, एक्स का कोफिशिएंट वाई का कोफिशिएंट जी और एफ होते हैं, वो यहाँ पर नहीं है। ठीक है, अब हमें पता है A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square zero होगा, क्योंकि पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है। तो ए बी और सी कितना आएगा, नौ माइनस थर्टी सिक्स के।
Plus F G H zero है तो ज़ीरो है ये चीज़, एफ ज़ीरो है, बी ये भी ज़ीरो है, माइनस सी की वैल्यू माइनस नाइन है और एच की वैल्यू के स्क्वायर, एच की वैल्यू फोर है तो फोर का स्क्वायर इक्वल टू ज़ीरो। तो कितना आएगा ये माइनस थर्टी सिक्स के प्लस सोलह नाइन इंटू फोर, ये आएगा थर्टी सिक्स इंटू फोर, ठीक है, इक्वल टू में ज़ीरो। सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, थर्टी सिक्स हटा दो कॉमन लेकर के, तो माइनस के इक्वल टू माइनस फोर, आंसर आ जाएगा यहाँ से फोर, ठीक है। अब ये पांच क्वेश्चन बचे हैं, बैटरी नहीं है। Point of intersection of two lines given by this, ये जो दो लाइंस हैं इनका हमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बताना है, ठीक है। ये दो लाइंस को मल्टीप्लाई करके इक्वेशन बनाए, इसका हमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अगर बताना है तो हम इसमें कैसे करेंगे। देखो इसको वही कंपेयर कर लेंगे, एक्स का एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए टू एच हो जाता है माइनस फाइव, बी हो जाएगा वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट टू, देखा जाए तो टू जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू जी होता है एक्स का कोफिशिएंट यानी माइनस थ्री, टू एफ होता है वाई का कोफिशिएंट यानी थ्री, सी हो जाता है वन। तो अगर यहाँ पर point of intersection of the two lines हमें निकालना है तो ए बी सी, ये जो A B C G F G H ये सब हमें पता होना चाहिए। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन डायरेक्ट याद रखना, under root F square minus B C upon H square minus A B comma under root G square minus A C upon H square minus A B होता है, ठीक है। तो सॉल्व कर लेते हैं बस इसको। अंडर रूट एफ की value nine by four, F की वैल्यू थ्री बाई टू तो नाइन बाई फोर, बी सी की वैल्यू टू अपॉन में H square minus A B, H की वैल्यू एच स्क्वायर होगा इतना, यहाँ से माइनस ए बी फोर, कितना आएगा पच्चीस माइनस सोलह बाई चार यानी नौ बाई सोलह, नौ बाई चार, अंडर रूट यहाँ भी नौ बाई चार, जी स्क्वायर, जी स्क्वायर कितना आएगा nine by four, A C कितना है ए और सी वही टू, ठीक है। तो दोनों चीज़ें सेम है, मतलब देखो ये और ये सेम आएगा तो सेम इसमें नहीं है, दोनों ऑप्शन में सेम नहीं है ए और सी, ये हो सकता है, चेक करके देख लो, चार दूनी आठ तो वन बाय फोर आएगा, नीचे नाइन बाय फोर है, अंडर रूट में है, ठीक है, तो यानी वन बाय नाइन आएगा, तो ये तो वन बाय थ्री आएगा, तो वन बाय थ्री आएगा, दैट मीन्स ये भी नहीं आएगा, दोनों चीज़ें सेम आएंगी, एक्स और वाई की वैल्यू सेम आएगी, बट ये ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो डी ऑप्शन इसका हमारा आंसर हो जाएगा one by three, one by three.
इसमें भी क्या है, ये हमें जो दिया हुआ है कह रहा है कि वक्र, ये अलग क्वेश्चन हो गया, थोड़ा सा पैटर्न अलग है। ये जो कर्व है, इस कर्व के वह बिंदु बताओ जहां पर स्पर्श रेखाएं एक्स अक्ष के समांतर हों। मतलब इस कर्व के वो बिंदु बताओ जहां पर कर्व रेखाएं, जो हमारी जो हमारी स्पर्श रेखाएं होती हैं, जो टेंजेंट्स होती हैं, अगर वो एक्स अक्ष के समांतर हो, टेंजेंट अगर एक्स अक्ष के ऐसे पैरेलल हो जाती है तो यहाँ पर जो d y by d x होता है वो जीरो हो जाता है। तो इसका d y by d x निकाल देते हैं ज़रा, और फिर इसको जीरो रख देते हैं। जीरो रखोगे तो एक्स इक्वल्स टू कितना आएगा, वन। एक्स की वैल्यू वन आ रही है, इसी में रख दो। तो वाई की वैल्यू कितना आएगी, प्लस माइनस टू, तो वन टू और वन माइनस टू ये ऑप्शन होगा। दीर्घवृत्त के लिए हमेशा जो उत्केंद्रता होती है वो ई वन से छोटी होती है, ठीक है, तो ई लेस देन वन होगा। इन दोनों को सॉल्व करना है, सॉल्व नहीं करना सॉरी। ये जो है इसकी टेंजेंट है, तो सर्कल के ऊपर कभी भी जो कोई पॉइंट होता है वो cos alpha sine alpha type का ही होता है। सर्कल के ऊपर जो भी पॉइंट होता है, अगर हमें सर्कल की इक्वेशन पता है और अब हमें टेंजेंट निकालनी है, ये पता है और इस पॉइंट पर है, तो टेंजेंट निकालते हैं। एक्स स्क्वायर को लिखेंगे एक्स इंटू एक्स और दूसरे एक्स की जगह ये कॉस अल्फा रख देंगे, प्लस वाई स्क्वायर को वाई इंटू वाई और दूसरे वाई की जगह ये लिख देंगे, इक्वल टू में ए स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों इक्वेशंस को जरा देख लो, ये और ये दोनों टेंजेंट है, तो लेफ्ट पोर्शन अगर सेम है तो राइट पोर्शन भी क्या होगा, सेम। तो पी किसके बराबर आएगा यहाँ पर, ए स्क्वायर के, है ना, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। X into cos alpha plus y into sine alpha हो जाता है इक्वल टू में ए। ये तो कुछ गड़बड़ लग रहा है मेरे को, पी इक्वल टू इसमें एक सेकेंड, हाँ, x cos alpha y sine alpha minus p equal to zero. एक मिनट, हाँ देखती हूँ इसमें कुछ, हाँ एक मिस्टेक कर दिया, मैं कह रही ना कुछ तो छूट गया है, कुछ गड़बड़ हो गई है। देखो किसी भी सर्कल के ऊपर अगर इसकी रेडियस ए है तो ये जो पॉइंट होता है ना वो ए कॉस अल्फा और ए साइन अल्फा होता है, ये होता है पॉइंट। मैंने क्या किया, ए की जगह वन वन ले लिया। अगर रेडियस आर होती है तो r cos alpha r sine alpha point होता है। इस पॉइंट की हेल्प से इस सर्कल के ऊपर अगर टेंजेंट निकालनी है तो एक्स इंटू एक्स, तो दूसरे एक्स की जगह पे जो एक्स का वैल्यू है ए कॉस अल्फा वो लिख देंगे, प्लस वाई इंटू वाई को y into a sine alpha लिख देंगे और इक्वल टू में ए स्क्वायर आएगा। ए स्क्वायर का ए के कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स कॉस अल्फा प्लस में y sine alpha is equals to a आएगा। तो इस इक्वेशन को और इसको कंपेयर करें क्योंकि दोनों सेम है, तो ए इक्वल टू पी या पी इक्वल टू ए, यानी ए ऑप्शन सही हो जाएगा आंसर। दोनों रेखाओं के बीच का कोण, इसको अगर डिफ्रेंशिएट करोगे तो root three minus y dash equal to zero आएगा। इसको अगर डिफ्रेंशिएट करोगे one plus y dash root three equal to zero आएगा। यहाँ से जो स्लोप आएगी एम वन वो रूट थ्री आएगी, और जो स्लोप आएगी यहाँ से जो स्लोप आएगी वो y dash is equal to minus one by root three आएगी। इसका और इसका मल्टीप्लिकेशन क्योंकि माइनस वन आ रहा है तो ये जब भी एक लाइन दी है दूसरी लाइन, इसको भी डिफ्रेंशिएट करो, इसको भी डिफ्रेंशिएट करो। डिफ्रेंशिएट करने पर जो भी हमारा d y by d x आता है वही हमारा स्लोप हो जाता है। तो मैंने क्या किया, जब भी मुझे एंगल निकालना होता है तो इसको डिफ्रेंशिएट, इसको डिफ्रेंशिएट, दोनों की स्लोप, दोनों की स्लोप का मल्टीप्लिकेशन सबसे पहले चेक कर लो। अगर माइनस वन आ रहा है तो दोनों क्या होंगे, नाइन्टी डिग्री एंगल बना रही होंगी। अब ये area in x y plane enclose by this, तो ये जो मॉड एक्स है और जो मॉड वाई है, इसमें क्या होता है, मॉड एक्स और मॉड वाई जो है ना, two mod x plus three mod y less than equal to six, ये चार लाइन को रिप्रेजेंट करेंगे। उन चार लाइन से बनेगा एक एरिया, वो उसका हमें एरिया निकालना होगा, एक रीजन बनेगा उसका एरिया में निकालना है। तो टू, पहले दोनों को पॉजिटिव रखते हैं, अब एक्स को नेगेटिव कर देते हैं, पहले दोनों को पॉजिटिव रखते हैं, अब एक्स को हम नेगेटिव कर देते हैं, अब वाई को हम नेगेटिव कर देते हैं, एक्स और वाई दोनों को नेगेटिव कर देते हैं। अब हम एक्स को पॉजिटिव रखते हैं, वाई को सिर्फ नेगेटिव कर देते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास चार लाइन बनेगी। चार लाइन बनेगी तो एरिया बनेगा कुछ, उसका हमें कोई रीजन बनेगा, उसका हमें एरिया निकालना है, ठीक है। अगर मैं इसको देखूं, one two three, one two three four, one two three four five, one two three four five, ठीक है। अगर y की जगह जीरो रखूं तो x की वैल्यू क्या आएगी, थ्री, तो x की वैल्यू थ्री आएगी। अगर x को जीरो रखूं तो y की वैल्यू कितनी आएगी, टू, तो ये टू आएगा। ये बन गई लाइन, ठीक है। फर्स्ट इसमें अगर y को जीरो रख दूं तो x की वैल्यू कितनी आएगी, minus three, greater than less than भूल जाओ, ये कुछ नहीं सोचना अभी, ठीक है, ये बाद में सोचेंगे। अगर मैं यहाँ पर x की जीरो रखूंगी वैल्यू, इसमें x की जीरो रखते हैं, x की जीरो रखने पर y की वैल्यू टू आएगी, y की जीरो रखने पर x की वैल्यू माइनस थ्री आएगी, तो माइनस थ्री जीरो और x की वैल्यू जीरो टू, यानी दूसरी लाइन, ठीक है। अब इसमें देखो, इस वाले के लिए, थर्ड वाले के लिए एक्स वाई, अगर x को जीरो रखती हूँ तो y माइनस थ्री और y को जीरो रखती हूँ तो x माइनस टू।
X minus three y minus two, ठीक है। तो zero minus minus three zero और ज़ीरो माइनस टू, ये बन गया तीसरा लाइन। और चौथे वाले का जब आप बनाओगे तो ये बनेगा खुद ही, ठीक है। अब इसने कहा है लेस देन, अगर मैं इस वाली इक्वेशन में जीरो जीरो रख दूं तो क्या बात सही आती है? Zero plus zero less than equal to six, बात सही है? हाँ सही है। इसका मतलब जीरो जीरो इसमें आएगा। तो जिधर जिधर जीरो जीरो ये है तो इसका मतलब है जो फर्स्ट वाली लाइन थे, फर्स्ट वाली जो हमारी लाइन है और जीरो जीरो है तो एरिया इधर आएगा पीछे। अगर मैं इसमें जीरो जीरो रखूँ तो इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है। देखो इसमें zero plus zero less than equal to six, इसमें रखो zero plus zero less than equal to six, और इसमें भी सभी को जीरो सेटिस्फाई कर रहा है तो सबका जो एरिया आएगा वो जीरो जीरो की साइड की तरफ का आएगा, यानी ये पीछे का एरिया आएगा इसमें भी जीरो की तरफ। ये जीरो है ना तो इसका भी जीरो की तरफ का एरिया आएगा, इसका भी जीरो की तरफ, तो जो एरिया आएगा वो सारा बीच का एरिया आ जाएगा हमारा। एरिया क्या आ जाएगा हमारे, सारा का सारा बीच का एरिया आएगा, ठीक है। अब हमें निकालना है इस ट्रायंगल का फुल एरिया। फुल एरिया अगर हमें निकालना है, ये डिस्टेंस कितनी है? तीन, ये डिस्टेंस कितनी है? तीन, तीन तीन छः।